हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं दिनेश यादव वेलकम करता हूं आपका एएसएल के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम लोग 11th क्लास का एक प्यारा सा चैप्टर पढ़ रहे थे जिसका नाम था उष्मागतिकी। उष्मागतिकी में अभी तक हमने चार लेक्चर कंप्लीट कर लिए थे। उनमें लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी एफएलटीडी के बारे में, मतलब उष्मागतिकी के प्रथम नियम के बारे में बात की थी। उसको अच्छे से हमने पढ़ लिया था, कुछ क्वेश्चंस भी हमने कर लिए थे और विभिन्न प्रक्रमों में उसको कैसे यूज करते हैं वो उसको भी हमने पढ़ लिया था। आज का लेक्चर थोड़ा सा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज के लेक्चर में कार्य से रिलेटेड जितने भी कैलकुलेशंस होती है ना वो सारी की सारी हम लोग इस लेक्चर में सीखेंगे, इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। और हाँ, मैक्सिमम टाइम जो कार्य से क्वेश्चन आते हैं वो इस लेक्चर से आपसे सोल्व हो जाएंगे। तो आप जल्दी से स्टार्ट हो जाइए पेन कॉपी लेके और हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे विभिन्न प्रक्रमों में कार्य की गणना। अब देखो ये विभिन्न प्रक्रम कौन से हैं, पहले तो इनके बारे में बात कर लेते हैं। मैंने आपसे इससे पहले भी एक बार उत्क्रमणीय और अनुत्क्रमणीय प्रक्रम के बारे में बात की थी, बस हम लोग वहीं से स्टार्ट करने वाले हैं। मैं एक बार वापस से रिकॉल करवाना चाहता हूं आपको उत्क्रमणीय प्रक्रम क्या होता है और अनुत्क्रमणीय प्रक्रम क्या होता है। इसके लिए हम लोग एक टेबुलर फॉर्म बना लेते हैं, दोनों को एक साथ रीड कर लेते हैं क्योंकि उससे हमारे लिए भी चीजें आसान हो जाएंगी, दोनों एक जगह दिखेंगी। तो देखो मैं बात करता हूं कि आपके पास क्या है, एक तो होता है उत्क्रमणीय प्रक्रम, कौन सा होता है? उत्क्रमणीय प्रक्रम, और एक होता है अनुत्क्रमणीय प्रक्रम। लिख लेते हैं इसको भी, मैं बोलूं एक नंबर पे कौन है आपके पास? उत्क्रमणीय प्रक्रम। हाँ, अब तक तो याद आ गया होगा ना आपको, नहीं आया तो कोई बात नहीं, अभी चेक कर लेते हैं। हाँ, मैंने पहले भी आपको बोला था कि चैप्टर को कंटिन्यूअस पढ़ते चलोगे तभी चीजें समझ में आएंगी। जिस दिन आप चैप्टर को स्किप करोगे मान के चलना उसके बाद वाला चैप्टर आपके समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए सीरियस होके थोड़ा सा रेगुलरिटी के साथ पढ़ना स्टार्ट करो। अगर किसी ने पिछले वाले लेक्चर नहीं देखे तो वापस से जाके इस वीडियो देख के आओ और उसके बाद इस लेक्चर को देखना। दूसरा प्रोसेस अपने पास कौन सा होता है? अनुत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम। अब देखो इनमें होता क्या है उसको हम लोग जरा चेक कर लेते हैं। हम लोग ये बोलते थे कि सर हमारे पास एक पिस्टन रही, पिस्टन के साथ वाला क्या होता था, एक कंटेनर होता था। उस कंटेनर में क्या होता था, वहां पर एक गैस भरी होती थी। चलो मैं बना देता हूं। और यहां पर एक ये पिस्टन लगा हुआ है, ओके हमने पिस्टन लगा दिया, इसमें एक गैस भरी हुई है, ठीक है। साथ में यहां पर क्या लग रहा है, यहां से जो दाब लगेगा उसको हम लोग क्या बोलते थे, पी एक्सटर्नल बोलते थे। और साथ में यहां पर हमने क्या रखा था, एक छोटे मतलब एक बीकर था कोई, या फिर सपोज करो कुछ भी था अपने पास जिसमें हमने क्या रखे थे, मिट्टी भर दी थी, रेत भर दी थी इसमें, ठीक है। सेम प्रोसेस हम लोग यहां पर भी लिखते थे, ऐसी कहानी, मतलब एक ऐसा ही अपने पास कंटेनर हुआ करता था, सेम ही कंटेनर था और सेम ही गैस भरी हुई थी।
और क्या था, सेमी पिस्टन था, और सेमी वेट यहाँ पर एक कंटेनर में रखा हुआ था, छोटे कंटेनर में मिट्टी के, ठीक है। अब हमारे पास उत्क्रमणीय प्रक्रम में क्या हुआ करता था कि हम लोग क्या करते थे, एक एक मिट्टी के पार्टिकल को बाहर निकालते थे। तो जो पिस्टन का मूवमेंट होता था, या फिर मैं बोलूं कि यहाँ पर जो पिस्टन का दाब कम होता था, वो बिल्कुल हल्का सा दाब कम होता था, तो पिस्टन हल्का सा ऊपर जाता था, जिसको हम देख भी नहीं पाते थे, नहीं, मतलब आंखों से तो देख भी नहीं पाएंगे। ओके, तो ऐसे करते करते मेरे पास क्या होता था, यहाँ पर बहुत सारे प्रोसेस हुए, मतलब बहुत सारे पदों में ही प्रक्रम पूर्ण होता था। इसी प्रक्रम को हम लोग क्या बोलते थे, उत्क्रमणीय प्रक्रम बोलते थे। अनुत्क्रमणीय क्या बोलते थे कि सर ये जो बोझा रखा था इसको हम लोग एक साथ हटा देते थे, जैसे ही एक साथ हटाएंगे बाहर का प्रेशर अचानक कम होगा, अचानक कम होने की वजह से क्या होगा, गैस धक्का मारेगी पिस्टन को और पिस्टन अचानक से ऊपर भागेगा। तो ये प्रोसेस जो सडन प्रोसेस होता था, ठीक है, जो अचानक से जो प्रोसेस हो रहा था उसको हम लोग क्या बोलते थे, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम बोल रहे थे। अब देखो यहां पर काम की बात भी मैंने उस दिन भी बताई थी, आज मैं फिर से लिख देता हूं। यहां पर हम लोग क्या बोलते हैं कि यहां पर हमारे पास जो पी एक्सटर्नल होता है ना, वो क्या होता है, परिवर्तनशील होता है। कैसा होता है, परिवर्तनशील। सोचो थोड़ा सा, मैं बोलूं कि जैसे एक एक कण उठाते जा रहा हूं, उठाते जा रहा हूं, तो बाह्य दाब लगातार परिवर्तन हो रहा है क्या? बोले सर बिल्कुल परिवर्तन हो रहा है। यहां पर क्या होता था, यहां पर आप एक साथ ही हटा देते थे, तो यहां पर क्या होता था, कंटिन्यूअसली परिवर्तनशील नहीं होता था पी एक्सटर्नल, मतलब एक नियत बाह्य दाब बन जाता था। जैसे ही मैं दस किलो को उठाऊंगा तो तुरंत हमारे पास क्या बन जाता था, एक नियत बाह्य दाब बन जाता था, उसमें परिवर्तनशील नहीं रहता था। तो यहां पर हम लोग बोलते थे कि हमारे पास जो पी गैस का जो दाब होता है ना, वो लगभग बराबर हो जाता था किसके, पी एक्सटर्नल के बराबर हो जाता था। बात याद आ रही है आप सब लोगों को? अरे हाँ है ना, इंपॉर्टेंट था ये। यहां पर हम लोग क्या बोलते थे कि हमारे पास पी गैस किसके बराबर हो जाता था, पी एक्सटर्नल के बराबर हो जाता था। अब इसी की हेल्प से हम लोग क्या करेंगे, कुछ कैलकुलेशंस करेंगे जो अभी आपके वर्क के फॉर्मूले में काम आएगी। यहां पर हम लोग क्या बोलते थे, यहां पर हम लोग बोलते थे कि सर हमारे पास क्या होता था, पी गैस होता था, वो बहुत ज्यादा होता था किसके कंपैरिजन में, पी एक्सटर्नल के कंपैरिजन में। ये केवल मैं एक ही केस के लिए बोल रहा हूं जब हमारे पास क्या होता है, प्रसार हो रहा है, प्रसार के लिए क्यों बोल रहा हूं उसको भी जरा ध्यान से सुनना। सपोज करो अगर यहां पर पी गैस अंदर वाला दाब ज्यादा होगा, पिस्टन बाहर की तरफ ही तो जाएगा, तो इसका मतलब मैंने क्या बोला कि जैसे ही मैं बोझा हटाऊंगा तो अंदर दाब ज्यादा हो जाएगा, बाहर दाब कम हो जाएगा, और पिस्टन कहां जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा। तो ऊपर जाएगा तो प्रसार होगा ना, अरे आयतन बढ़ेगा ना। अब इसका जस्ट उल्टा भी कर सकता हूं मैं, मेरे पास यहां पर पिस्टन था, मैं बाह्य दाब ज्यादा कर दूं, मतलब पी एक्सटर्नल को ज्यादा कर दूं और पी गैस को कम कर दूं, तब वहां पर क्या हो जाएगा, संपीड़न हो जाएगा। तो इसको थोड़ा समझने की कोशिश करना, यहां तक ये बातें क्लियर हो चुकी है। अब देखो मैं यहां पर ये बोल सकता हूं क्या, क्या यहां पर एक नियत फिक्स बाह्य दाब होता है क्या, उसके अगेंस्ट मेरे पास क्या हो रहा था, कार्य हो रहा था। और इसका हमने फॉर्मूला भी देख लिया था कि जब भी हमारे पास एक बाह्य दाब, नियत बाह्य दाब के विरुद्ध कोई कार्य होता है तो उसका फॉर्मूला क्या पढ़ा था लास्ट लेक्चर में, जल्दी बताओ जल्दी बताओ सर, पढ़ के आए थे हम लोग पी एक्सटर्नल डेल्टा वी पढ़ के आए थे। तो बताइए क्या आप लोग आज के बाद कहीं पर भी अनुत्क्रमणीय प्रक्रम दिखे? मैं फिर से बोल रहा हूं, आपको दो बातें बोली जा सकती है क्वेश्चन में। एक तो क्या बोला जा सकता है, डायरेक्टली आपके पास प्रक्रम कैसा है, अनुत्क्रमणीय है। दूसरी बात क्या बोली जा सकती है कि कोई पिस्टन बाह्य दाब के विरुद्ध, लाइन को लाइन को ढंग से समझना, क्या बोल रहे हैं, बाह्य दाब के विरुद्ध। अब वो बाह्य दाब कुछ भी दे देगा, वो आपको यहाँ पर बोलेगा पांच एटीएम के विरुद्ध, दस एटीएम के विरुद्ध, तो वहां पर वो क्या हुआ, एक फिक्स दाब हुआ आपके पास। तो ये दो चीजें बोल के आपको अनुत्क्रमणीय प्रक्रम बोला जा सकता है। तो अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में जब भी आपको निकालना हो, क्या निकालना हो, वर्क, तो इस फॉर्मूले से कैलकुलेट कर सकते हो इजीली। बोले सर बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन यहां पर अब थोड़ा सा दिक्कत आएगी। दिक्कत क्या आएगी उसको जरा ध्यान से समझना। मैं ये बोल रहा हूं कि यहां पर बताओ आपके पास पी एक्सटर्नल क्या लगातार परिवर्तन हो रहा है क्या? बोले सर बिल्कुल लगातार परिवर्तन हो रहा है। और याद करो जब भी कोई चीज परिवर्तनशील होती है उसको हम लोग चर बोलते हैं क्या? अरे वेरिएबल बोलते हैं ना। और वेरिएबल का हमें क्या करना पड़ता है, उसका अगर हम लोग को जो रिजल्ट निकालना होता है, उसका जो भी हमारे पास मेजरमेंट करना होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, उसका फिर समाकलन करते हैं सारे पदों को जोड़ के छोटा छोटा, यही तो करते हैं, ठीक है। सेम ऐसे ही हमारे पास अब क्या हो जाएगा, यहां पर जरा ध्यान से देखना, हमारे पास जो वर्क का फॉर्मूला था, तो मैं क्या लिख सकता हूं यहां पर, W बराबर समाकलन P गैस। अब देखो जो मैंने लास्ट टाइम जब मैंने वर्क का फॉर्मूला बताया तो यहां पर मैंने क्या लिखा था, P एक्सटर्नल, लेकिन देखो दोनों लगभग क्या रहेंगे, बराबर। जैसे ही एक कण हटाऊंगा थोड़ा सा प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है, गैस का, फिर थोड़ी सी गैस ऊपर जाएगी, फिर एक कण हटाऊंगा फिर थोड़ा सा प्रेशर बढ़ेगा, फिर बाहर वाले के बराबर हो जाएगा। तो ये कंटिन्यूअसली मेरे पास क्या चलेगा, साम्य अवस्था में चलेगा, और यहाँ पर क्या रहेगा मेरे पास, जो दाब रहेगा वो लगभग बराबर रहेगा। बात समझ रहे हो? तो यहां से मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरे पास जो पी गैस है, साथ में एक माइनस का साइन भी रहता था, और यहां पर क्या होता था, डीवी होता था क्या, कहां से कहां तक, V1 से V2 तक। बताइए अब पी गैस परिवर्तनशील है तो क्या इसका भी समाकलन करना पड़ेगा, इसलिए मैंने इसको कहां रख दिया, समाकलन के अंदर रख दिया। अब देखो यहां पर हम लोग गैस के बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो गैस को हम लोग कौन सी मान के चल लेते हैं, आदर्श गैस मान के चल लेते हैं। तो आदर्श गैस से पीवी बराबर एनआरटी होता है क्या, तो क्या आप पी को रिप्लेस कर सकते हो यहां से? अरे कर सकते हो ना। पी को रिप्लेस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखो मैं साइड में लिख देता हूं, जरा ध्यान से देखना। हमारे पास क्या होती है आदर्श गैस समीकरण, पीवी इक्वल्स टू क्या होता है, एनआरटी। तो यहां से अगर मेरे को पी को रिप्लेस करना हो तो क्या बन जाएगा, एनआरटी डिवाइड बाई वी बन जाएगा क्या। तो बताइए यहां से मैं ये वाली कहानी अगर पुट कर दूं मैं यहां इक्वेशन में, कहां पर, यहां इक्वेशन में पुट कर दूं, तो आपके पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, जरा ध्यान से देखो। हमारे पास फॉर्मूला बन जाएगा वर्क का, W बराबर क्या हो जाएगा, W बराबर माइनस समाकलन रहेगा कहां से कहां तक, V1 से V2 तक, और साथ में क्या बन जाएगा, P गैस की जगह क्या रखोगे, NRT बाई V, तो ये हो जाएगा N R T divide by V, और साथ में क्या रहेगा, डीवी रहेगा क्या। तो आज के बाद अगर कभी भी हमें रिवर्सिबल में वर्क कैलकुलेट करना हो तो हम लोग क्या करेंगे, इस वाले फॉर्मूले को काम में लेंगे और उसी से हम लोग क्या करने वाले हैं, वर्क कैलकुलेट करने वाले हैं। ठीक है, जरा इसको मैं डिब्बे में बंद कर देता हूं अच्छे से। बताइए, आज के बाद अगर कहीं पर भी आपको उत्क्रमणीय प्रक्रम दे तो आपको उत्क्रमणीय प्रक्रम का वर्क किसी फॉर्मूले से कैलकुलेट करना है, इस फॉर्मूले से। अभी इसको थोड़ा जाके चेंज भी करेंगे, आप टेंशन मत लो, अभी इसी प्रक्रम को हम लोग दूसरी जगह भी पढ़ने वाले हैं। तो अभी तो बस आप इतना समझ के चलो, इस स्लाइड के लिए तो आप इतना ही समझ के चलो कि यहां पर तो क्या होता था, दोनों में डिफरेंस होता था, और जब उत्क्रमणीय प्रक्रम बोलते थे तो यहां पर कैसे कैलकुलेट करते थे work, W equal to minus P external delta V से कैलकुलेट करते थे। और यहां पर क्या करते हैं कि P गैस क्या होता था, निरंतर परिवर्तनशील रहता था, इसलिए हमें उसको भी समाकलन में लेना पड़ेगा। और समाकलन में जब मैं इसको लूंगा तो यहां पर मैं P को रिप्लेस कर सकता हूं NRT बाई V से, और उसको भी मैं समाकलन कर दूंगा। अब ये समाकलन अभी आपको मैं थोड़े टाइम बाद समझाऊंगा। अब आप ये मान के चलो कि जब भी उत्क्रमणीय प्रक्रम होगा तो वर्क ऐसे निकालेंगे, जब भी अनुत्क्रमणीय प्रक्रम होगा तो वर्क ऐसे निकालेंगे। बताइए यहां तक कोई दिक्कत आई आप लोगों को? मेरे ख्याल से सारी बातें समझ में आई होंगी यहां तक। अब देखो हम लोग क्या करने वाले हैं, यहां पर आपके पास उत्क्रमणीय और अनुत्क्रमणीय दो प्रक्रम बन गए। इन दोनों प्रक्रमों में पहले तो हम लोग कार्य की तुलना करवाएंगे कि कहां पर कार्य ज्यादा होता है और कहां पर कार्य कम होता है। तुलना करवाने के बाद क्या करेंगे हम लोग, फिर वर्क की कैलकुलेशन भी कर करके देखेंगे। तो चलिए हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं। आगे हमारे पास क्या है, उत्क्रमणीय तथा अनुत्क्रमणीय प्रक्रमों में कार्य की तुलना। अब तुलना से मतलब है कि कहां पर कार्य ज्यादा हो रहा है, कहां पर कार्य कम हो रहा है, तो ये क्या तुलना ही तो है। तो अब हम लोग क्या देखने वाले हैं, केवल कार्य की तुलना देखेंगे कहां पर कार्य ज्यादा होता है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा प्रसार कार्य के लिए। प्रसार कार्य का मतलब समझिए, अरे समझिए क्या, पहले भी मैं बहुत बार बोल चुका हूं। प्रसार कार्य का मतलब हुआ कि सर इसका मतलब होता है कि हमारे पास जो बाद वाला आयतन होगा ना वो तो ज्यादा होगा, और जो पहले वाला आयतन होगा वो क्या होगा, कम होगा। यही होता है प्रसार कार्य का मतलब। जब भी आप पीवी वर्क का आपको ग्राफ भी दे के रखे ना, तो आप वहां पर देख लो कि बाद में आयतन बढ़ रहा है या घट रहा है, उसी से भी आप लोग बता सकते हो ग्राफ देख के भी कि वहां पर प्रसार हो रहा है या संपीड़न हो रहा है। अभी थोड़े टाइम बाद मैं आपको सिखाऊंगा भी। यहां पर देखो, यहां पर क्या हो रहा है, वी टू क्या हो रहा है आपके पास ज्यादा हो रहा है, और वी वन क्या होगा, कम होगा। मतलब बाद वाला आयतन जब भी ज्यादा होगा तो वहां पर कौन सा कार्य होगा, प्रसार कार्य होगा। बात समझ में आई? ठीक है। अब देखो इसको थोड़ा हम लोग क्या करते हैं, ग्राफिकल मैनर में समझने की कोशिश करते हैं। पीवी वर्क वक्र से इसको समझेंगे। तो पीवी वक्र हम लोग बना लेते हैं। यहां पर देखो पहले मैं बना रहा हूं आपके लिए पीवी वक्र।
ये हो गया, ठीक है, ये हो गया, ओके। अब देखो यहां पर हम लोग पहले बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं, यहां पर हम लोग पहले बना रहे हैं उत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए। जो प्रसार कार्य है ना अपने पास, वो दोनों जगह रीड करेंगे हम लोग। कहां देखेंगे, एक तो उत्क्रमणीय में देखेंगे और एक अनुत्क्रमणीय में देखेंगे। अब जरा बताइए उत्क्रमणीय में क्या होगा, जैसे आप हल्का सा दाब हटाओगे क्या होगा, आयतन थोड़ा सा बढ़ेगा, फिर एक कण हटाओगे फिर थोड़ा सा आयतन बढ़ेगा, फिर एक कण हटाओगे फिर एक थोड़ा सा आयतन बढ़ेगा। तो ऐसे छोटे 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 स्टेप्स चलते रहेंगे क्या बहुत सारे, अरे होंगे नहीं होंगे। तो इसके लिए जो पीवी का ग्राफ, ग्राफ बनता है, किसका ग्राफ, पीवी का जो ग्राफ बनता है, यहां पर मैं बोलते हैं तो प्रेशर है और यहां पर कौन है, वॉल्यूम है। तो यहां पर जो पीवी का ग्राफ बनता है वो बनता है एक कर्व शेप में। कैसे बनता है, एक कर्व शेप में, ऐसा यहां पर एक ग्राफ बनता है। तो ये ग्राफ किसका बन गया, उत्क्रमणीय के लिए। किसके लिए बनाइए, मैं लिख भी देता हूं यहां पर ए, हम लोग बात कर रहे हैं किसके लिए, उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय परक्रम में, परक्रम में, ठीक है। सेकंड ग्राफ हम लोग डिस्कस करेंगे किसके लिए, अनुत्क्रमणीय के लिए। किसके लिए डिस्कस करेंगे, अनुत्क्रमणीय के लिए। वो क्या होता है उसको भी जरा चेक कर लो। हम लोग यहां पर ये बोलते हैं कि सेम ग्राफ ही बनाना अपने को, तो ग्राफ यहां पर बना लेते हैं हम लोग। ये हो गया एक्स एक्स, ये हो गया अपने पास वाई एक्स। अब किसके बारे में चेक कर रहे हैं हम लोग, सेकंड वाला, सेकंड वाला हम लोग चेक कर रहे हैं अनुत्क्रमणीय के लिए, अनुत्क्रमणीय। आप तो बस एक बार देखते चलो, टेंशन नहीं लेना है। अगर आपको लग रहा है कि सर कुछ चीज समझ में नहीं आ रही तो आप एक बार देखते चलो, मैं जैसे जैसे बना रहा हूं ना समझ में आएगी। लास्ट में जब मैं कंक्लूजन लिखूंगा तब सारी चीजें समझ में आएगी आपको। अभी तो आप बस इतना देखते चलो कि मैं ग्राफ कैसे बना रहा हूं और कैसे मैं पैरामीटर्स लिख रहा हूं। तो ये किसके लिए लिख रहा हूं मैं, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम। देखो मैं इसको इरिवर्सिबल भी बोल सकता हूं और इसको रिवर्सिबल भी बोल सकता हूं, इतना सा ध्यान रखना क्योंकि अभी हम लोग नोटेशन जब लिखेंगे ना तब इसकी जरूरत पड़ेगी। तो अब देखो यहां पर, यहां पर भी क्या रहेगा, प्रेशर पी रहेगा और यहां पर वॉल्यूम क्या रहेगा, वी रहेगा। अब एक काम की बात मैं आपको बता देता हूं, आपने फिजिक्स में भी पढ़ी होगी, जब भी पीवी ग्राफ हमें देता है तो वक्र का क्षेत्रफल हमें किसके बारे में बताता है, कार्य के बारे में बताता है। बात समझ में आई? तो यहां पर मैं नोट लगा के लिख भी देता हूं कि हमारे पास क्या होगा, यही लिख देता हूं कोने में, जरूरत पड़ेगी अभी। पीवी ग्राफ का क्षेत्रफल, पीवी ग्राफ का क्षेत्रफल कार्य को बताता है, ठीक है, ध्यान रखना। वैसे आपको फिजिक्स में भी ये बात पता होगी, फिजिक्स वाले मतलब वहां पर जब हम लोग थर्मोडायनेमिक्स पढ़ते हैं तो वहां पर भी इसके बारे में जिक्र करते हैं, पीवी ग्राफ वहां पर भी आते हैं। तो मैं यहाँ पर बता रहा हूं कि जब भी पीवी ग्राफ आपको दिखे और आपको वक्र दे रखा है, अगर उसका आप क्षेत्रफल निकाल लो, उस वक्र का क्षेत्रफल निकालो उसके नीचे का, तो वो आपको किसके बारे में बताएगा, कार्य के बारे में बताएगा। अच्छा अब देखो यहां पर जो सेकंड वाला है उसको हम लोग रीड करते हैं किसके बारे में, अनुत्क्रमणीय के बारे में। अब देखो मैं पहले स्टार्टिंग वाली कंडीशन की बात कर रहा हूं। स्टार्टिंग में क्या रहा होगा आपके पास, बाहर दाब बहुत ज्यादा रहा होगा और आयतन क्या रहा होगा उस टाइम, अरे सिलेंडर का आयतन क्या होगा, कम रहेगा, मतलब बाहर दाब लगा के रखो तो पिस्टन नीचे की तरफ रहेगा ना, तो आयतन क्या रहेगा नीचे की तरफ, कम रहेगा। तो मैं बोल रहा हूं कि यहां पर वो मेरे पास कंडीशन ये वाली है कि मेरे पास दाब तो यहां पर बहुत ज्यादा है, ठीक है, और आयतन मेरे पास ये यहां पर देखो आयतन इस पर साइड में आयतन है ना, तो यहां पर ये आयतन तो वन लीटर है और आपके पास जो दाब है वो कितना है, दस एटीएम है। कितना है, दस एटीएम। अब आपने क्या किया, इस दाब को अचानक से कम किया और अचानक से कम करके ले आए आप इसको दो एटीएम पर ले आए। कहां ले आए, दो एटीएम पे ले आए। तो मैं बोलता हूं यहां पर आपके पास जो दाब आ रहा है ना इसके रेस्पेक्ट में वो कितना आ रहा है, दो एटीएम आ रहा है। ओके, अचानक से आपने दाब को कम किया, मतलब जो बोरी रखी हुई थी ऊपर मिट्टी की या फिर जो कंटेनर में मिट्टी रखी हुई थी उसको आपने क्या कर दिया, उठा के साइड में रख दिया, तो दाब अचानक से कम होगा ना। अब बताओ दाब अचानक से आपने कम किया, यहां से यहां तक आपने क्या कर दिया, दाब को कम कर दिया। अब यहां से यहां तक अगर दाब कम हुआ तो बताओ आयतन क्या अचानक से बढ़ेगा क्या? बिल्कुल आयतन बढ़ेगा। और आयतन एक लीटर से कहां पहुंच गया, मैं बोल रहा हूं कि एक लीटर से आयतन बढ़ के कहां पहुंच गया, पांच लीटर के आसपास पहुंच गया। चलो इसको थोड़ा सा ऊपर बना लेते हैं हम लोग, तो अपने को थोड़ा आसान रहेगा चीजें लिखने में। ओके, हमारे पास कहाँ था ये कि मैं बोल रहा हूँ यहाँ से ये लाइन पहुंची यहाँ तक, अचानक से ये दाब कम हुआ। जब दाब कम होगा तो हम लोग बोलेंगे कि यहाँ से अचानक से क्या हो जाएगा, हमारे पास आयतन बढ़ जाएगा। तो ये आयतन बढ़ के यहाँ पे पहुंच गया। अब जरा बताइए आपके पास किसके लिए कर्व बन गया, ये अनुत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए बन गया क्या? अनुत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए हम लोग क्या बोलेंगे कि यहां पर हमारे पास क्या हो रहा है, अचानक से दाब कम हो रहा है, तो अचानक से क्या हो गया, आयतन बढ़ गया। और आयतन बढ़ के मैं बोलूं कि इस पॉइंट पे जो आयतन है ना मेरे पास वो कितना है, दस लीटर है, और यहां पर कितना था, एक लीटर था। तो अचानक से आयतन बढ़ा ना मेरे पास। अब देखो हमने अभी अभी क्या बोला कि पीवी ग्राफ का क्षेत्रफल किसको बताता है, कार्य को बताता है, बोला ना। तो अब बताओ दोनों में अगर हम लोग कार्य की गणना करने बैठे तो बताओ कार्य कहां पर ज्यादा होगा, जल्दी से बताओ। बोले सर दोनों का क्षेत्रफल निकाल लो। क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका भी तो क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, यहां से ये लाइन होगी और यहां से ये लाइन होगी, बताइए यही होगा क्या? ठीक है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा, बोले सर इसका क्षेत्रफल यहां से यहां तक का होगा। ठीक है, कहां से कहां तक का, यहां तो देखो ये लाइन का क्षेत्रफल है, इसको तो हम लोग बोलेंगे नहीं, इसको मैं चेंज कर देता हूं लाइन का कलर को रेड ले लेते हैं। ठीक है, यहां पर देखो ये तो लाइन है, लाइन का क्षेत्रफल तो कुछ होगा नहीं, तो क्षेत्रफल कहां होगा, यहां से यहां इस वक्र के नीचे वाला क्षेत्रफल ही तो होगा। ठीक है, और वक्र के नीचे का क्षेत्रफल अब जरा बता दीजिए, यहां पर अगर मैं क्षेत्रफल को डिनोट करूं तो क्षेत्रफल मेरे पास क्या होगा, किससे फिल करें, व्हाइट से फिल कर लेते हैं। क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, यहां तो क्षेत्रफल ये वाला पूरा क्षेत्रफल हो जाएगा क्या, अरे बताइए।
होगा नहीं होगा? तो यहाँ पर मैं बोल दूं कि मेरे पास यहाँ तो ये वाला पूरा क्षेत्रफल हो जाएगा, जो ये क्षेत्रफल होगा, अब बताइए ये तो किसके लिए हो गया, ये वाला क्षेत्रफल तो ये वाला तो हो गया उत्क्रमणीय के लिए। अब सेम ऐसे ही यहां पर कौन सा क्षेत्रफल होगा, ये वाला होगा क्या? अब बताइए यहां पर कौन सा वाला क्षेत्रफल ज्यादा है, दिख रहा होगा आपको, यहां पर तो ये वाला क्षेत्रफल हो गया पूरा, और यहां पर क्या हो गया, केवल ये वाला क्षेत्रफल। तो ज्यादा क्षेत्रफल कहां पर है, जल्दी से बताइए। अरे ज्यादा एरिया कहां का है? तो मैं ये लिख सकता हूं क्या कि सर मेरे पास अगर मैं इसको क्या बोल रहा हूं, रिवर्सिबल बोल रहा हूं, रिवर्सिबल, और ये कौन सा है, irreversible, I double R, I double R अनुत्क्रमणीय, आर ई वी कौन सा हो जाएगा, रिवर्सिबल। तो यहां पर मैं बोल सकता हूं कि एरिया, ठीक है। अब देखो मैं यहां पर मोड लेके चल रहा हूं कि कार्य हमारे पास एक में ऋणात्मक आएगा, एक में धनात्मक आएगा, तो हम लोग कंपैरिजन करवाएंगे तो दोनों धनात्मक मानों का कंपैरिजन करवाएंगे। ओके, तो यहां पर क्या रहेगा, एरिया किसके लिए, रिवर्सिबल के लिए क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा एरिया किसके लिए, अरे I double R के लिए होगा क्या, इरिवर्सिबल के लिए, I double R. बताइए इरिवर्सिबल का एरिया क्या रहेगा, कम रहेगा, और ज्यादा एरिया किसका रहेगा, रिवर्सिबल का रहेगा। अगर एरिया क्षेत्रफल ज्यादा है तो क्या होगा, कार्य भी ज्यादा होगा क्या। तो हम लोग यहां पर लिख सकते हैं मोड ऑफ डब्ल्यू रिवर्सिबल क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा किससे, मोड ऑफ डब्ल्यू इरिवर्सिबल से। ठीक है, तो काम की बात निकल के आ चुकी है हमारे पास। हम लोग क्या बोलेंगे कि जो कार्य की तुलना है वो हम लोग कहां से लिख सकते हैं, यहां से हम लोग बता सकते हैं। तो हमारे पास हम लोग बोलेंगे कि जो W रिवर्सिबल होता है वो क्या होता है हमारे पास, ज्यादा होता है किसके कंपैरिजन में, W इरिवर्सिबल के कंपैरिजन में, और वो भी कहां पर, प्रसार के दौरान। प्रसार के दौरान हम लोग क्या बोलेंगे कि W रिवर्सिबल हमारे पास क्या होता है, ज्यादा होता है, और W इरिवर्सिबल क्या होता है, कम होता है। अब देखो प्रसार क्यों हो रहा है, प्रसार के लिए मैं देखो यहाँ पर चिन्ह भी बता देता हूं आप लोगों को कि हमारे पास जो कर्व है ना, कर्व का चिन्ह कैसे परिवर्तित हो रहा है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। ये हम लोग जा रहे हैं यहां से इस साइड में जा रहे हैं, और यहाँ क्या हो रहा है, यहां से हम लोग जा रहे हैं यहां पर। तो ये देखो यहां पर क्या लगातार आयतन बढ़ रहा है क्या, और यहां पर भी अचानक आयतन बढ़ गया क्या, तो दोनों जगह क्या हो रहा है, प्रसार हो रहा है। तो ये तो किसके लिए कहानी होगी, प्रसार के लिए होगी। सेम ऐसी ही कहानी हम लोग किसके लिए बना सकते हैं, संपीड़न के लिए भी बना सकते हैं। किसके लिए बना सकते हैं, संपीड़न के लिए भी। तो चलो उसको भी डिस्कस कर लेते हैं हम लोग जल्दी से। हमारे पास सेकंड क्या है, संपीड़न कार्य की तुलना। अब बताइए संपीड़न कार्य का मतलब क्या होगा, आयतन कम होगा क्या आपके पास, है ना। मैं बोलूं कि आपका पिस्टन बाहर जा चुका था, पूरा प्रक्रम हो चुका था। अब मैं क्या करूं, बाहर एक जो है, बाहर जो पिस्टन है उसके ऊपर धीरे धीरे मिट्टी के पार्टिकल डाल रहा हूं, तो धीरे धीरे क्या होगा, पिस्टन नीचे की तरफ आएगा कि धीरे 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 धीरे। तो जब मैं इनिशियल कंडीशन की बात करूंगा तो क्या होगा, आयतन तो बहुत ज्यादा होगा और प्रेशर क्या रहेगा, कम रहेगा। अब फाइनल कंडीशन की जब बात करूंगा तो क्या हो जाएगा, पिस्टन हमारा नीचे की तरफ आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, आयतन तो कम हो जाएगा और जो वहां पर जो बाहर जो दाब लग रहा होगा वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो चलो इसके लिए भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहां पर भी हम लोग दोनों ग्राफ को डिस्कस कर लेते हैं, सेम जैसे हमने अभी पहले किया था, ठीक है। तो चलो पहले हम लोग लाइन खींच लेते हैं और यहाँ पर हम लोग बात करेंगे सबसे पहले किसके लिए, ए। हम लोग बात करेंगे ए में उत्क्रमणीय के लिए, उत्क्रमणीय परक्रम, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिवर्सिबल बोलेंगे, आर ई वी। ओके, सेकंड हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, सेकंड हम लोग बात करेंगे अनुत्क्रमणीय के लिए, अनुत्क्रमणीय परक्रम। और अनुत्क्रमणीय को हम लोग क्या बोलने वाले हैं, इरिवर्सिबल बोलने वाले हैं क्या? ओके, बताइए, यहां तक तो चीजें सिंपल है, समझ में अभी आ रही होंगी, ठीक है। अब देखो अगर हम लोग इसके ग्राफ ड्रॉ करना चाहें तो ग्राफ में हम लोग क्या बोलेंगे कि ग्राफ में हमारे पास क्या रहेगा, यहां पर तो प्रेशर रहने वाला है और यहां पर क्या रहने वाला है हमारे पास, वॉल्यूम रहने वाला है। अब ये ग्राफ कैसे बनेगा जरा वो भी बता दीजिए। मैं ये बोल रहा हूं कि पहले मेरे पास क्या रहेगा, आयतन ज्यादा रहेगा, तो मतलब ग्राफ यहां कहीं से स्टार्ट होगा। देखो आयतन इस साइड में है ना, यहां पर वॉल्यूम है, यहां पर प्रेशर है, तो मैं बोलूं आयतन इस साइड में, तो यहां कहीं से ग्राफ स्टार्ट होगा और यहां से स्टार्ट होकर कहां चला जाएगा, ये ऊपर की तरफ चला जाएगा। बताइए यही कहानी होगी। अगर हम इसका साइन यहां पर लगाना चाहूं तो कहां जा रहा है मेरे पास प्रोसेस, ऐसे इस वाले डायरेक्शन में हो रहा है। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, धीरे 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 क्या हो रहा है, दाब बढ़ रहा है और आयतन क्या हो रहा है, कम हो रहा है क्या। तो यही तो होता है हमारे पास संपीड़न। संपीड़न में क्या होता है, आयतन क्या हो रहा होता है, घट रहा होता है और दाब क्या रहा होता है, बढ़ रहा होता है। अब सेम केस हम लोग यहां पर भी अगर बनाना चाहे तो यहां पर क्या हो जाएगा हमारे पास, ये तो हमारे पास हो जाएगा दाब वाला और यहां पर हो जाएगा हमारे पास आयतन। अब बताओ यहां पर क्या होगा, जरा थोड़ा सा ध्यान से समझते हुए चलना। आप लोग क्या करोगे, अचानक से एक बोरी उठा के कहां पिस्टन के ऊपर रखोगे मिट्टी की, या फिर बोलूं एक भार दस किलो चीन आपने क्या भर लिया, मिट्टी भर लिया और उसको भर के कहां रखोगे, पिस्टन के ऊपर रखोगे। अब क्या करोगे आप, पिस्टन पे सपोज करो अभी वन एटीएम दाब था, जैसे आप दस किलो रखोगे क्या अचानक से दाब बढ़ेगा? अचानक से दाब बढ़ेगा तो पिस्टन कहां भागेगा, अचानक से नीचे भागेगा क्या? तो आपने क्या कर दिया, इस जब इनिशियल कंडीशन थी, जब सपोज करो पिस्टन यहां पर था तो वॉल्यूम बहुत ज्यादा था क्या, अब वॉल्यूम बहुत ज्यादा, आपने जैसे ही दाब बढ़ा है वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो मैं बोल रहा हूं कि यहां पर अभी आपके पास कितना है, टेन लीटर है, कितना है यहां पर मैं बोलूं कि आपके पास कितना है, टेन लीटर है। अभी आप क्या कर रहे हो, अचानक से इसके ऊपर क्या कर रहे हो, मिट्टी रख रहे हो। ओके, अचानक से मिट्टी रखोगे तो क्या होगा, दाब बढ़ेगा अचानक से। ये अचानक से जैसे ही दाब बढ़ा, अब क्या होगा, दाब बढ़ते ही आपके पास क्या होगा, दाब बढ़ते ही अचानक से आपके पास क्या हो जाएगा, यहां पर बोलेंगे सर यहां पर अचानक से हमारे पास हो जाएगा प्रेशर कम, सॉरी जैसे ही हम लोग बोलेंगे अचानक से दाब बढ़ेगा तो यहाँ क्या हो जाएगा, अचानक से आयतन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। देखो आयतन अचानक से कम हो गया क्या? अब बताओ अगर हम लोग अभी यहाँ पर क्षेत्रफल की बात करें तो यहाँ पर मैं बोल रहा हूं कि यहाँ पर तो मेरे पास कौन है, P है, और यहाँ पर कौन है, V है। अब तो आपको दिख रहा होगा कि ज्यादा क्षेत्रफल कहाँ होगा, बताइए दिख रहा है क्या सबको? तो क्षेत्रफल क्या होगा, यहां तो यहां से यहां तक का क्षेत्रफल हम लोग लेके चलेंगे, ठीक है। और इसमें क्या रहेगा, इसमें ये पूरा एरिया अंडर द कर्व हो, होगा क्या, तो इसको भी मैं रेड से डिनोट कर देता हूं। हम लोग यहां पर क्षेत्रफल क्या लेके चलेंगे, यहां से यहां तक का क्षेत्रफल लेके चलेंगे। कहां से कहां तक का, यहां से ये वाला एरिया और ये वाला एरिया हम लोग कंसीडर करेंगे। तो बताइए ज्यादा एरिया कहां पर आ रहा है, कहां आ रहा है ज्यादा एरिया? अरे इरिवर्सिबल में आ रहा है ना, यहां पर देखो इतना सारा एरिया आएगा, यहां पर क्या रहेगा, केवल इतना सा एरिया हमारे पास रहेगा। तो ज्यादा एरिया कहां पर आ रहा है, इरिवर्सिबल में आ रहा है। किसके लिए, संपीड़न के लिए। तो हम लोग बोलेंगे कि हमारे पास जो एरिया है, एरिया किसका ज्यादा है, इरिवर्सिबल का ज्यादा है, किससे, एरिया ऑफ रिवर्सिबल। और अगर ऐसी ही कहानी है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि सर हमारे पास W इरिवर्सिबल में क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा, और W इरिवर-, W रिवर्सिबल क्या रहेगा हमारे पास, कम रहेगा। बताइए दोनों केस आप लोग समझ चुके हो क्या? हाँ देखो आपसे कहां खेला जा सकता है वो भी मैं बता देता हूं। आपको क्या करेगा एग्जामिनर, यहां पर मोड लगा के नहीं देगा, तो मोड लगा के नहीं दे तो समझ जाओगे क्या चीजें जस्ट अपोजिट हो जाएंगी। ओके, इसके लिए तो खैर सेम रहेंगी हमारे पास, जो आपके पास है संपीड़न है, क्योंकि यहां पर तो W क्या आने वाला है आपके पास, अरे संपीड़न में W क्या आने वाला है यहां पर आपके पास, धनात्मक ही आएगा ना। तो यहां पर तो मोड नहीं लगाया तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन अगर इरिवर्स, वो जो इससे पहले हमने किसके बारे में पढ़ा था, प्रसार के बारे में पढ़ा था, अगर वहां पर मोड नहीं लगाता तो वहां पर चीजें बदल जाती है। ओके, तो ध्यान रखना इस चीज को। ये तो हमने क्या कर लिया, कार्य की तुलना कर ली। जो दो मैंने अभी लास्ट वाली स्लाइड में भी यहाँ पर एक डिब्बा बनाया था, वो वाला डिब्बा और ये वाला डिब्बा दोनों इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप लोग ध्यान रखना। यहां पर इन बातों को मैं नोट लगा के भी लिखवा देता हूं। नोट लगा के हम लोग क्या बोल सकते हैं, चलो नोट लगा लेते हैं एक, ठीक है। नोट में हम लोग क्या लिखेंगे, पहला पॉइंट, ठीक है। मैं पहले बात करता हूं किसके बारे में, प्रसार के बारे में। तो आ जाओ देखो पहली वाली स्लाइड पे ये प्रसार है। बताओ मैक्सिमम वर्क कहां पर होगा, रिवर्सिबल में होगा क्या? तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि प्रसार के दौरान उत्क्रमणीय प्रक्रम में अधिकतम कार्य होता है। बात समझ में आई? तो मैंने क्या बोला कि रिवर्सिबल के दौरान, सॉरी प्रसार के दौरान जो हमारे पास उत्क्रमणीय प्रक्रम होता है उसमें क्या होता है, हमारे पास अधिकतम कार्य होता है, या फिर मैं बोल सकता हूं कि प्रसार में अधिकतम कार्य W रिवर्सिबल के बराबर होता है। तो जब बताए पहला पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं क्या, क्या लिख सकते हैं कि प्रसार के दौरान, प्रसार के दौरान दौरान W रिवर्सिबल में अधिकतम कार्य या मैक्सिमम कार्य, अधिकतम कार्य होता है। बताइए, कर सकते हो आप ये कहानी? ठीक है, दूसरा नोट क्या लिखवाएंगे हम लोग संपीड़न के लिए। अब बताओ संपीड़न में कहां पर अधिकतम कार्य हो रहा है? अरे कहां पर हो रहा है संपीड़न में अधिकतम कार्य? देखो इरिवर्सिबल में हो रहा है क्या? तो हम लोग यहां से दूसरा नोट क्या लिख सकते हैं? दूसरा नोट लिख सकते हैं कि संपीड़न के दौरान, संपीड़न के दौरान W इरिवर्सिबल में अधिकतम कार्य होता है, अधिकतम कार्य होता है। ठीक है, अब देखो यहां पर आपके पास दो सिचुएशन बनती है, या तो आप इस नोट को याद रख लो या फिर जो अभी मैंने ग्राफिकल समझाया है उसको ध्यान से समझ लो। अगर समझ नहीं आया तो एक बार लेक्चर को वापस से चला के देखो, आपको चीजें समझ में आएंगी। बिल्कुल सिंपल मैनर में मैंने सारी चीजें बताई है। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो ये नोट याद रख लो। अब देखो यहां पर इसका जस्ट दूसरा वाला भी हो सकता है, मिनिमम कार्य के लिए भी आपसे पूछा जा सकता है। तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं, उसके लिए तैयार रहना। ओके, तो यहां तक ये चीजें होगी किसके बारे में? कार्य के बारे में। अब देखो यहां पर क्या होता है, कभी-कभी आपसे ये जो संपीड़न कार्य या फिर जो प्रसार कार्य है ना, इसको आप लोग अनुत्क्रमणीय रूप से, अब अनुत्क्रमणीय क्या होता है, एक स्टेप में हो जाए या फिर बोलूं कुछ लिमिटेड स्टेप्स में हो जाए, उनको हम लोग क्या बोल सकते हैं, अनुत्क्रमणीय बोल सकते हैं। तो अब इसको वो क्या करवा सकता है, वो सिंगल स्टेप में भी करवा सकता है, डबल स्टेप में भी करवा सकता है, थ्री स्टेज में भी करवा सकता है, फोर स्टेज में भी करवा सकता है। तो उसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कि कहां पर क्या होता है। तो अब देखो यहां पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बन रहा है जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या बन रहा है जरा देखना उसको भी ध्यान से। मैं बोल रहा हूं कि आपके पास क्या है, एक बहुपद प्रसार हो रहा है। क्या हो रहा है? बहुपदों में प्रसार, बहुपदों में प्रसार। ठीक है, ये संपीड़न के लिए भी हो सकता है, लेकिन मैं आपको प्रसार के लिए समझा रहा हूं। संपीड़न के लिए आप अपने आप कर लोगे अगर आपको कहीं क्वेश्चन दिखेगा तो। देखो यहां पर मैं आपको कुछ ग्राफ देके समझा रहा हूं। ग्राफ देके क्या कि पहले तो मैं बात करता हूं सिंगल स्टेप के बारे में, रेड नहीं लेते। चलो यहां पर मैं क्या बना रहा हूं, कुछ ग्राफ बना रहा हूं। पहला ग्राफ तो हम लोग बना रहे हैं सिंगल स्टेप के लिए, बहुत अच्छा। ठीक है, इसको कॉपी कर लेते हैं। क्या हो गया, देखिए हमारे पास ग्राफ बन रहा है, ये फर्स्ट ग्राफ बन रहा है। ओके ओके, इसको कॉपी कर लेते हैं हम, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम लोग क्या देखने वाले हैं, कुछ तीन चार ग्राफ के बारे में स्टडी करेंगे, जहां पर हम लोग क्या करवाने हैं, बहुत सारे प्रसार करवाने वाले हैं। ओके, प्रसार कहां पर हम लोग सिंगल स्टेप एक्सपेंशन भी करवा सकते हैं, हम लोग डबल स्टेप एक्सपेंशन भी देखेंगे, फिर हम लोग ट्रिपल स्टेप एक्सपेंशन भी देखेंगे, और फिर लास्ट में जब हमारे पास अनंत स्टेप में मतलब बहुत सारे पदों में जो प्रसार होगा उसको भी हम लोग चेक करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग कुछ ग्राफ बना लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये फोर्थ वाले ग्राफ को मैं यहाँ बना लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम लोग केवल ये तीन ग्राफ से समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर हो क्या रहा है। देखो सारे ग्राफ किसके बनने वाले हैं, यहाँ पर ये प्रेशर रहेगा, यहाँ पर वॉल्यूम रहेगा, यहाँ पर प्रेशर, यहाँ पर वॉल्यूम, यहाँ पर भी प्रेशर, यहाँ पर वॉल्यूम, प्रेशर, वॉल्यूम, ठीक है। पहले मैं बात करता हूं सिंगल स्टेप प्रसार की। ओके, एक पद में प्रसार। अब बताओ एक पद में प्रसार हो रहा है मतलब मैंने क्या किया, अचानक से बॉडी को साइड में रख दिया, कौन सा प्रक्रम हुआ, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम हुआ क्या? बिल्कुल, हमने ये भी पहले भी बात की थी जब उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय बोला था कि जब हम लोग पदों को डिफाइन कर दे तो वो प्रक्रम हमारे पास कैसे रहेंगे, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम रहेंगे। और जब हम लोग पदों को डिसाइड नहीं कर पाए तो वो कैसे रहेंगे, अनुत्क्रमणीय, मतलब जिसमें अनंत पद होते हो, बहुत सारे पद होते हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उत्क्रमणीय प्रक्रम बोलते हैं। अब देखो यहां पर क्या रहा होगा, यहां पर अगर मैं बात करूं, पहले मैं प्रसार की बात कर रहा हूं तो क्या हुआ होगा, अचानक से मेरे पास क्या रहा होगा, दाब कम हुआ होगा। अरे हुआ होगा नहीं हुआ होगा, अचानक से दाब कम हुआ होगा। और अचानक से दाब कम होने पे क्या हुआ होगा मेरे पास, क्या अचानक से आयतन बढ़ा होगा क्या? तो यहां पर अगर मैं आयतन बढ़ाता हूं, ठीक है, तो यहां पर मेरे पास क्या होगा, अचानक से आयतन बढ़ेगा। तो एक तो हो गया मेरे पास ये वाला पद, समझ रहे हो ना, तो ये तो होगी मेरे पास कैसा प्रसार हो गया, सिंगल स्टेप प्रसार। ये तो किसमें हो गया, एक पद में पूरा हो गया। तो इसको तो हम लोग क्या बोल रहे हैं, एक पद प्रसार, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसी प्रसार को दो पदों में पूरा करते हैं। दो पदों में कैसे, वो भी देख लो। मैं बोल रहा हूं कि आपके पास अब जो प्रसार हो रहा है वो दो पदों में पूरा हो रहा है। ग्रीन से बनाते हैं, रेड मेरे ख्याल से दिखेगा नहीं। दो पदों में मतलब मैंने पहले पांच किलो उठाया, तो पांच किलो उठाने पे इतना सा कुछ क्या हुआ, प्रेशर कम हुआ। अब इतना सा प्रेशर हुआ कम हुआ तो अब आयतन भी तो बढ़ेगा। मैं बोल रहा हूं थोड़ा सा आयतन बढ़ गया और आयतन बढ़ के हो गया इतना। ये किसके हिसाब से किया मैंने, मैंने पहले पांच किलो उठाया, टोटल दस किलो वेट था, तो मैंने पहले पांच किलो उठाया, पांच किलो उठा के इतना सा दाब कम हुआ और इतना सा आयतन बढ़ गया। अब मैंने क्या किया, फिर से पांच किलो हटा दिया, तो क्या होगा, दाब कम होगा। तो दाब कम हो गया, कहां भाग गया, मैं बोलूं दाब ये कम हो गया, यहां पर ये दाब कम हुआ। अब मैं क्या करूं, अब ये पांच किलो दाब कम हुआ तो अब क्या होगा, वापस से मेरे पास क्या होगा, अरे आयतन बढ़ेगा ना, तो आयतन बढ़ के पहुंच गया यहाँ पर, ठीक है। जरा ध्यान से देखते चलना, यहाँ पर मैंने क्या किया, पांच किलो दाब, पांच किलो हटाया तो दाब कम हुआ और अचानक क्या हुआ, आयतन बढ़ा। फिर मैंने क्या किया, कम किया दाब को और फिर से मेरे पास क्या हो गया, आयतन बढ़ गया। ये तो कौन सा कौन सा हो गया आपके पास, अरे द्विपद प्रसार हो गया क्या, कौन सा, द्विपद प्रसार। बताइए बात समझ रहे हो। अब इसको मैं क्या कर रहा हूं, तीन पदों में कर रहा हूं, मतलब मैं मैं 3.3 किलो हटा रहा हूं, फिर 3.3 किलो हटा रहा हूं, फिर 3.3 किलो हटा रहा हूं। तो उसका भी ग्राफ बताओ कैसे बनेगा। पहले हल्का सा दाब कम होगा, फिर आयतन बढ़ेगा, फिर हल्का सा दाब कम होगा, फिर आयतन बढ़ेगा। तो <coughs> चलो मैं यहां पर इसको ड्रॉ कर देता हूं, वो भी देख लो। मैंने बोला कि मैंने हल्का सा दाब कम किया, यहां पर क्या होगा, दाब कम करते ही थोड़ा सा आयतन बढ़ा, फिर मैंने क्या किया, दाब कम किया, ठीक है, फिर क्या हुआ, आयतन बढ़ा, और फिर मैंने क्या किया, आयतन को कम किया, ठीक है, और फिर क्या होगा मेरे पास, सॉरी दाब को कम किया और फिर मेरे पास क्या होगा, आयतन बढ़ा होगा। तो यहां पर देखो मैंने तीन पदों में पूर्ण किया कि इस प्रोसेस को, तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, त्रिपद प्रसार, ठीक है। ये तो हो गए मेरे पास तीन पदों में। अब मैंने क्या किया, ऐसे करते जा रहा हूं करते जा रहा हूं। अब मैं क्या करूं, इसको अनंत पदों में पूरा कर रहा हूं, अनंत पदों में पूरा कर रहा हूं, तो बताओ क्या होगा, हल्का सा दाब कम होगा तो मेरे पास क्या होगा, हल्का सा आयतन बढ़ेगा, फिर दाब कम, फिर तो आयतन बढ़ेगा, फिर दाब कम, फिर आयतन बढ़ेगा। तो मेरे पास क्या होंगे, छोटे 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 स्टेप्स आ जाएंगे ना। तो छोटे छोटे स्टेप आने के बाद जो मेरे पास फाइनल ग्राफ बनेगा वो कुछ कैसा बनेगा, कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा। बताइए अब जो ये कहां पर है, अनंत पदों में पूर्ण हो रहा है, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, बहुपद प्रसार बोल सकते हैं, मतलब बहुत सारे पद है इसके पास। तो मैं इसको क्या बोल दूं, बहुपद प्रसार। कैसा बोल दिया मैंने, बहुपद प्रसार। अब देखो बहुत सारे पदों में पूर्ण हो रहा है, तो कुछ नाम याद आ रहा है इसका, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, उत्क्रमणीय प्रसार बोल सकते हैं। कौन सा प्रसार बोल सकते हैं, उत्क्रमणीय प्रसार, उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय प्रसार। अरे बोल सकते हैं क्या? बोल सर बिल्कुल बोल सकते हैं। अब देखो ये सारी कहानी मैंने क्यों बताई, यहां पर हम लोग करेंगे कार्य की तुलना। वो तुलना कैसे करेंगे उसको जरा ध्यान से देख लेते हैं। मैं यहां पर इसको थोड़ा सा सेक्शन बना लेता हूं जहां पर हमें ये सारी चीजें लिखनी है। ओके, यहां पर ये मैंने बना लिया, ओके जगह बना लेते हैं थोड़ी सी, और यहां पर हो गया ये नई लाइन, ठीक है। अब हम लोग जो काम करेंगे वो इस वाली जगह में करेंगे। अब देखो यहां पर मैंने क्या बोला, यहां पर कुछ ना कुछ कार्य हुआ होगा, यहां पर भी कार्य, यहां पर भी कार्य होगा और यहां पर भी कार्य होगा। अब बताओ अगर आप लोग अब देखो तो सबसे ज्यादा कार्य कहां हुआ होगा, या फिर मैं सबसे पहले बात कर लूं सबसे कम कार्य कहां होगा। तो देखो हमें क्या करना है, सबसे पहले पीवी ग्राफ का क्षेत्रफल देखना है क्या, तो वही तो कार्य को बताएगा। बताओ यहां पर ये वाला कार्य हुआ क्या, बिल्कुल हुआ सर। यहां पर क्या हुआ, ये वाला भी हुआ और साथ में देखो ये वाला कार्य हो गया क्या यहां पर, कि यही तो क्षेत्रफल होगा। यहां पर क्या होगा, बोले सर यहां पर तो इस वाले पूरे के बराबर होगा, होगा क्या? और यहां पर क्या होगा, यहां पर तो ये पूरा वाला हो जाएगा। अब बताइए सबसे ज्यादा क्षेत्रफल कहां होगा? क्या सबसे लास्ट वाले में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल होगा क्या? बिल्कुल होगा। ध्यान से देखो, यहां पर तो केवल इतना सही, मतलब यहां पर ये इतना आ रहा था, इसमें इतना और ऐड हो गया। यहां पर क्या हो रहा था, इतना आ रहा था पहले, मतलब दूसरे वाले में इतना आ रहा था, इसमें इतना और ऐड हो गया। यहां पर क्या हो जाएगा, और ऐड होता चला जाएगा क्या? तो सबसे ज्यादा क्षेत्रफल कहां रहेगा, सबसे लास्ट वाले में। अगर क्षेत्रफल लास्ट वाले का सबसे ज्यादा है तो बताओ कार्य भी क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा हो जाएगा क्या? तो यहां पर मैं बोल सकता हूं। और सबसे कम कहां होगा, सबसे कम यहां होगा क्या? तो यहां पर देखो मैं इसको क्या लिख रहा हूं, मैं बोल रहा हूं डब्ल्यू वन, ये मेरे पास पहला ग्राफ है, ठीक है, या फिर एक पद प्रसार है, द्विपद प्रसार मतलब दो हो जाएगा, त्रिपद प्रसार मतलब तीन हो जाएगा। अब बताओ डब्ल्यू वन क्या रहेगा मेरे पास, कम रहेगा, और डब्ल्यू टू क्या होगा, उससे ज्यादा रहेगा डब्ल्यू वन से, और डब्ल्यू थ्री क्या होगा, डब्ल्यू टू से भी ज्यादा होगा। अगर ऐसे करते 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 मैं पहुंच जाऊं कहां पर, बहुपद प्रसार में, तो मैं बोल सकता हूं कि डब्ल्यू बहुपद, बहुपद क्या रहेगा मेरे पास, सबसे ज्यादा रहेगा। अब बताइए यहां पर हम लोग बोल सकते हैं क्या कि मिनिमम वर्क कहां पर हो रहा है मेरे पास, यहां पर हो रहा है, ओके, और मैक्सिमम वर्क कहां पर हो रहा है, यहां पर हो रहा है। मैक्सिमम मतलब अधिकतम कार्य। और इसी को हमने क्या बोला था अभी, जो बहुपद होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डब्ल्यू रिवर्सिबल बोलते हैं क्या। और जो मिनिमम था उसी को हमने क्या बोला था, डब्ल्यू इरिवर्सिबल बोला था क्या। बताइए आपसे ऐसे एक्सपेंशन करवा सकता है एक से ज्यादा स्टेप्स में भी, और वहां पर कार्य की तुलना करवा सकता है। तो बताइए आज के बाद क्या आप लोग इस बात को समझ के आंसर दे पाओगे क्या? वैसे मैं चाहता तो ये वाली लाइन एक लाइन में लिखवा सकता था, लेकिन मेरे को ये आपको फील करवाना था, लिखवाना था, समझाना था कि कैसे यहां पर हम लोग बोलते हैं कि बहुपद में मैक्सिमम कार्य होता है और एक पद में मिनिमम कार्य होता है, इसलिए मैंने ये ग्राफ ड्रॉ करके आपको समझाए हैं। तो बताइए आप लोग कर सकते हो इस काम को इजीली? मेरे ख्याल से आप लोग इस काम को बहुत इजीली कर सकते हो। अब इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे, इसके बाद हमारे पास रहेगी कार्य की गणना। अब कार्य की गणना सबसे पहले हम लोग कहां डिस्कस करने वाले हैं, समदाबीय प्रक्रम में। अब बताइए समदाबीय प्रक्रम है तो बचपन से हम लोग चीजें सीखते आ रहे हैं, अरे बचपन से मतलब पिछली क्लासों से हम लोग सीखते आ रहे हैं। तो बताओ समदाबीय प्रक्रम का मतलब क्या हो गया, पी बराबर नियत हो गया क्या? अरे हुआ नहीं हुआ, पी बराबर क्या हो गया आपके पास, नियत हो गया। अब बताइए जब पी बराबर नियत हो गया तो यहां पर मैं क्या बोल सकता हूं कि यहां पर डेल्टा पी क्या हो जाएगा आपके पास, जीरो हो जाएगा। और अगर डेल्टा पी जीरो हो गया तो बताइए कार्य को कोई इफेक्ट करेगा कि डेल्टा पी जीरो हो गया। अब हम लोग डब्ल्यू बराबर क्या लिख सकते हैं, बोले सर डब्ल्यू बराबर तो क्या होता था, माइनस पी एक्सटर्नल, अरे बाह्य दाब तो ना, ठीक है। मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं बोल रहा तो क्या मान के चल रहे हो आप लोग यहाँ पर, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम। तो पी एक्सटर्नल क्या हो जाएगा, डेल्टा वी हो जाएगा, कुछ इफेक्ट ही नहीं हो रहा, बात समझ रहे हैं। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि हमारे पास जब भी समदाबीय प्रक्रम होगा तो हम इजीली इस फॉर्मूले से क्या कर सकते हैं, क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। बताइए कर सकते हो आप इसको, ठीक है। अब यहां पर ये कहानी तो हो गई किसके लिए, हमारे पास डब्ल्यू कैलकुलेट करने के लिए। आपने एफ एल टी डी लो भी पढ़ा होगा, अरे पढ़ा था क्या एफ एल टी डी?
लास्ट वाली क्लास में बताया तो था। एफएलटीडी में क्या होता था कि हमारे पास W क्या होता था, अरे बताओ W इक्वल्स टू क्या होता था, या फिर बोलूं डेल्टा E इक्वल्स टू क्या होता था, हम लोग वहां पर बोलते थे डेल्टा E बराबर बोलते थे Q प्लस W, याद आ रहा है ना, फ्रॉम FLTD। तो यहां पर हम लोग क्या बोलते थे, यहां पर हम लोग बोलते थे डेल्टा E बराबर W प्लस Q, यही तो बोलते थे। हाँ, इसको मैंने एंथैल्पी के भी लिखा था, एंथैल्पी, एंथैल्पी में हम लोग अगर इसको हम लोग लिखे नियत दाब पर, कहां पर, नियत दाब पर, तो आप जाके देखना कॉपी में वापस पीछे, तो ये क्यू पी बन जाता था और ये किसके बराबर हो जाता था, डेल्टा एच के बराबर हो जाता था। बहुत काम की चीज है, इसको आप भूलना मत। हम लोग ये बोलते हैं कि जब भी हमारे पास नियत दाब पर एंथैल्पी के बारे में पूछे तो एंथैल्पी किसके बराबर हो जाती है, क्यू पी के बराबर हो जाती है। मतलब उस दौरान जो भी नियत दाब पर उष्मा में परिवर्तन होगा वो कहां होगा, एंथैल्पी परिवर्तन के बराबर होगा। यहां से कुछ क्वेश्चंस अभी सोल्व करेंगे, तो इसलिए जर-, थोड़ा सा जरूर ध्यान रखना कि नियत दाब पर जब हम लोग उष्मागति का प्रथम नियम देखते हैं ना, तो क्यू पी किसके बराबर होता है, डेल्टा एच के बराबर होता है। तो आपसे मल्टीपल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एक ही क्वेश्चन में। ओके, तो यहां पर देखो ये कहानी तो आप लोगों ने समझ ली बहुत आराम से। अब यहां पर क्या होता है, कुछ केस बनते हैं, उनको भी जरा ध्यान से समझते हुए चलना। मैं यहां पर डिस्कस करता हूं सबसे पहले केस नंबर वन को। तो ये तो हमारे पास बिल्कुल बेसिक बेसिक बातें थी, इनको हम लोग क्लोज कर देते हैं। अब थोड़ा सा कंपटीशन के हिसाब से देखते हैं। कंपटीशन के हिसाब से मैं बात कर रहा हूं सबसे पहले केस नंबर वन की। किसकी बात कर रहा हूं, केस नंबर वन। अब ये केस नंबर वन क्या है, इसको जरा ध्यान से देखना। मैं बोलूं कि यहां पर आपके पास क्या हो जाए कि कोई ये, ये जो दाब है ना, इसको नियत रखना है, तो नियत दाब कहां हो सकता है, एक तो ओपन कंटेनर में हो सकता है, हो सकता है ना। जब मैं क्या कर दूं कि मैं खुले पात्र में कोई अभिक्रिया करवाऊं तो खुले पात्र में दाब कितना रहेगा, वायुमंडलीय दाब के बराबर ही तो रहेगा। तो लगातार वहां पर दाब क्या रहने वाला है, नियत रहने वाला है। अब बताओ वायुमंडलीय दाब कितना होता है, वन एटीएम होता है क्या। तो मैं क्या बात करूं कि यहां पर जो मैं प्रक्रम पढ़ रहा हूं वो कहां पर हो जाए, मेरे पास, मेरे पास ये जो अभिक्रिया है वो कहां पर हो जाए, खुले पात्र में हो जाए। तो मैं यहां पर क्या लिख सकता हूं, खुले पात्र में, खुले पात्र में कार्य की गणना, कार्य की गणना। अब जरा बताइए खुले पात्र में आपके पास P एक्सटर्नल कितना हो जाएगा, अरे वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाएगा क्या, वन एटीएम। तो बताइए W इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, minus P external delta V होता है क्या। जब वैल्यू पुट करूंगा तो W बराबर कितना आ जाएगा, माइनस डेल्टा वी आ जाएगा क्या। तो अब बताइए जब भी हम लोग खुले पात्र में वर्क कैलकुलेट करेंगे तो किसके बराबर होता है, वो आयतन परिवर्तन के बराबर ही होता है। बताइए कर सकते हो, आयतन परिवर्तन के बराबर ही हो सकता है। लेकिन देखो अब यहां पर भी एक पेच फंसता है, कहां फंसता है कि अगर सपोज करो आपके पास कोई गैसीय उत्पाद बन जाए, जनरली हम लोग ये बोलते हैं कि हमारे पास ठोस और द्रव के आयतन में ज्यादा परिवर्तन नहीं होता तो हम लोग उसको नगण्य मान सकते हैं। लेकिन अगर अभिक्रिया के दौरान कोई गैसीय उत्पाद बन जाए तो वहां पर तो आयतन परिवर्तन ज्यादा हो सकता है ना। तो हम लोग कहां देखेंगे इसको, हम लोग अगर हम ठोस या द्रव के लिए बात करेंगे ना तो वहां पर आयतन में ज्यादा परिवर्तन नहीं होता, तो वहां पर हम लोग इसको ज्यादा स्टडी नहीं करेंगे। हमारा इसके लिए इंटरेस्ट होगा कहां पर, केवल और केवल गैसीय उत्पादों के लिए और गैसीय क्रियाकारकों के लिए, क्योंकि वहां पर आयतन क्या होता है, ज्यादा परिवर्तन होता है, और आयतन में परिवर्तन होगा तो डब्ल्यू भी कंफर्म है वहां पर क्या होगा, चेंज होगा। तो हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे, किसके लिए, गैसीय अभिक्रियाओं के लिए। तो अब देखो मैं यहां पर बोलूं कि मेरे पास कोई गैसीय अभिक्रिया है, ठीक है, इसको मैं बोलता हूं गैसीय पदार्थों के लिए, ठीक है। अब कोई भी गैस का निर्माण हो रहा है वहां पर हम लोग बात करते हैं, तो बताइए वहां पर W इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, माइनस डेल्टा वी हुआ क्या। अब गैस की बात करेंगे तो आपको आयतन बहुत कम टाइम कम, बहुत कम बार देगा, आपको क्या देगा, सॉरी आयतन तो आपको वहां पर देगा, लेकिन हम लोग आयतन को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। यहां पर आप उसको कैसे लिखेंगे उसको जरा देखो। अब बताइए आदर्श गैस समीकरण की अगर मैं बात करूं, आइडियल गैस इक्वेशन, तो वो क्या होती है, PV इक्वल्स टू NRT होती है क्या, बिल्कुल होती है। बाह्य दाब कितना हो गया, वन हो गया, तो आयतन किसके बराबर हो जाएगा, NRT के बराबर हो जाएगा क्या। अगर वैल्यू पुट कर दूं तो W बराबर क्या निकल के आ जाएगा आपके पास, माइनस डेल्टा NRT। और यही कहानी तो होगी। अगर देखो डेल्टा के साइन को अगर मैं अंदर लेके जाऊं, अब मैं देखो गैस के लिए पढ़ रहा हूं तो यहां पर क्या लिख दूं, केवल NG लिख दूं क्या, मतलब N के साथ क्या लिख रहा हूं मैं, G। G क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि मैं गैसीय पदार्थों के बारे में बात कर रहा हूं, क्योंकि ठोस और द्रव का आयतन ज्यादा परिवर्तन नहीं होता है। अब देखो यहां पर ये चीज बन चुकी है, डेल्टा साइन को अगर हम लोग अंदर मल्टीप्लाई करें, आर तो क्या होता है, कांस्टेंट होता है, बाहर आ जाएगा। टेम्परेचर, अब जब भी कोई अभिक्रिया होती है, नॉर्मली कोई अभिक्रिया होती है तो वो कहां होती है, नियत दाब, नियत ताप पर होती है, तो टेम्परेचर भी कहां आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो यहां पर W बराबर क्या बन जाएगा हमारे पास, W बराबर बन जाएगा माइनस डेल्टा किसके साथ लग जाएगा, N के साथ लग जाएगा, ये क्या हो जाएगा, डेल्टा NGRT। तो इस फॉर्मूले की हेल्प से हम लोग क्या कैलकुलेट करेंगे, वर्क की कैलकुलेशन करेंगे। किसके लिए, गैसीय अभिक्रियाएं में, जब हमारे पास वो अभिक्रिया कहां हो रही होगी, खुले पात्र में हो रही होगी। कहां हो रही होगी, खुले पात्र में, और खुले पात्र में दाब नियत होता है, तो हम लोग इजीली इस वाले फॉर्मूले से हम लोग क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, कार्य की गणना कर सकते हैं। अभी क्वेश्चन आएगा उसमें भी बातें समझ में आएगी। अब देखो यहां पर एक केस और बनता है, उस केस को भी जरा हम लोग देख लेते हैं। मैं पहले भी इस केस के बारे में डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं एक बार यहां पर बता देता हूं, क्योंकि सारी चीजें एक जगह रहेंगी तो आपको आसानी रहेंगी चीजों को पढ़ने में। मैं बात करता हूं केस सेकंड के बारे में।
ठीक है, केस सेकंड क्या है कि आपके पास जो अभिक्रिया हो रही है ना, ओके, जो भी अभिक्रिया हो रही है उसको ले जाओ आप निर्वात में, मतलब जो आपके पास जो पिस्टन था उस पिस्टन को कहां ले जाओ, निर्वात में ले जाओ। अच्छा, अब निर्वात में अगर मैं ले गया तो बताओ वहां पर क्या रहेगा, बाह्य दाब जीरो हो जाएगा। अगर बाह्य दाब जीरो हो गया तो बताओ क्या आपका पिस्टन बिल्कुल मुक्त प्रसार करने लग जाएगा क्या? और मुक्त प्रसार जब भी होगा, मैंने बताया था कार्य क्या हो जाएगा वहां पर आपके पास जीरो, क्योंकि पी एक्सटर्नली क्या हो गया यहां पर जीरो हो गया। तो यहां पर सेकंड केस में क्या बोल सकता हूं, मुक्त प्रसार के लिए, मुक्त प्रसार के लिए, इसको हम लोग फ्री एक्सपेंशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फ्री एक्सपेंशन। अब मुक्त प्रसार के लिए, या फिर आपको यह बोला जा सकता है निर्वात में, निर्वात में प्रसार। ठीक है, अब देखो यहां पर हम लोग बात करें तो यहां पर क्या हो जाएगा, पी एक्सटर्नल क्या हो जाएगा भैया, बताओ जल्दी से, अरे जीरो हो जाएगा क्या, तो W इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, माइनस पी एक्सटर्नल W होता है। ये जब जीरो, सॉरी डेल्टा वी होता है, और अगर यही जीरो हो गया तो W बराबर भी यहां से क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो बताइए मुक्त प्रसार जब भी आपके पास होगा तो वहां पर कार्य क्या रहने वाला आपके पास, जीरो रहेगा। तो क्या आप कर सकते हो इस कहानी को, जल्दी से बताइए, इस कहानी को कर सकते हो? हो सकता है आज की क्लास आप लोग को थोड़ी सी अटपटी लग रही हो, क्योंकि मैक्सिमम यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, वर्क से रिलेटेड कैलकुलेशन ही कर रहे हैं, थोड़ी सी मैथमेटिकल क्लास है। तो बायो वाले क्या होते हैं, कभी-कभी चीजें लैक करने लग जाते हैं तो वो छोड़ देते हैं चीजों को, तो छोड़ना मत, बस डट के बैठे रहना, बात समझे? अगर डट के बैठे रहोगे तो ये मान के चलो आप आराम से सारी चीजों को सीख लोगे। ओके, तो चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं, आगे चल के हम लोग बात करते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन आ गया, उस क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। अब यहां पर देखो क्या बोला गया कि 27 डिग्री सेल्सियस खुले पात्र, 27 डिग्री सेल्सियस पर, अच्छा कंप्लीट नहीं लिखा, यहां पर क्या लगा है पर, 27 डिग्री सेल्सियस पर खुले पात्र में जलीय HCl में एक मोल एल्यूमिनियम धातु को डाला जाता है। मतलब आपके पास धातु कौन सी है, एल्यूमिनियम है, और उसके कितने हैं आपके पास, वन मोल, क्वांटिटी कितनी है, वन मोल है। कहां पर डाला गया है, जलीय HCl में डाला जाता है। तो प्रक्रम के दौरान पिचानवे कैलोरी उष्मा उत्सर्जित होती है। मतलब यहां पर कितनी उष्मा उत्सर्जित हुई, पिचानवे कैलोरी। और जब उष्मा उत्सर्जित होती है तो क्या लगाते हैं, माइनस का साइन लगाते हैं क्या, बताया था मैंने चिन्ह परिपाटी का ध्यान रखना। तो यहां पर कितनी होगी, माइनस पिचानवे कैलोरी। अब ये बोला तब W डेल्टा ई तथा डेल्टा एच की गणना कीजिए। अब बताइए खुला पात्र इसने बोला तो क्या यहां पर P एक्सटर्नल कितना हो गया, अरे वन एटीएम हो गया क्या, बाह्य दाब क्या हो गया आपके पास, नियत हो गया। अब जरा बताइए बाह्य दाब अगर नियत हो गया तो यहां पर देखो आपके पास एल्यूमिनियम सॉलिड है, HCl क्या है, अरे एक्वस है ना, जलीय विलयन बना हुआ, मतलब लिक्विड मान लेता हूं मैं, ठीक है। तो इन दोनों के आयतन में तो कोई परिवर्तन होगा नहीं, लेकिन ध्यान से देखो जैसे ही HCl में एल्यूमिनियम जाएगा तो अम्ल और धातु अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं, लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। दसवीं क्लास में बचपन में पढ़ा था आपने। ओके, तो यहां पर अगर मैं इसके लिए अभिक्रिया लिखूं तो अभिक्रिया क्या हो जाएगी मेरे पास, बोले सर मेरे पास एक तो एल्यूमिनियम होगा, ठीक है, इसका एक मोल है, ये जब HCl के साथ अभिक्रिया करेगा तो हमारे पास ये उत्पाद बनाएगा AlCl3, अरे लवण यही तो बनेगा, प्लस साथ में ये क्या बनाएगा, ध्यान रखना ये AlCl3 है, मैं इसको थोड़ा सा चेंज करके लिख देता हूं, AlCl3 plus साथ में क्या बनाएगा ये H2 बनाएगा। रिएक्शन को बैलेंस कर लो, देखो एल्यूमिनियम एक है, एल्यूमिनियम एक हो गया, क्लोरीन तीन है तो यहाँ पर क्लोरीन क्या हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे, हाइड्रोजन तीन है तो यहाँ पर दो है तो कितना हो जाएगा, तीन बटे दो हो जाएगा। अब जरा ध्यान से देखो, इनकी स्टेट भी मैं लिख देता हूं। स्टेट में ये बोल रहा हूं कि मेरे पास ये तो सॉलिड में रहेगा, ये एक्वस में रहेगा, ये भी एक्वस में रहेगा, लवण है तो पानी में घुला हुआ रहेगा ना, ठीक है, और ये कहां पर रहेगा, गैस में रहेगा। बताइए क्या गैसीय उत्पाद बन गया क्या, क्या इसका आयतन बदलेगा? अगर इसका आयतन बदलेगा तो मेरे पास क्या होगा, कार्य भी चेंज होगा। तो अब बताइए यहां पर हम लोग कार्य का सूत्र क्या पढ़ के आए थे अभी थोड़े टाइम पहले गैसीय अभिक्रियाओं के लिए, और सर W बराबर minus delta N G R T पढ़ के आए थे, बताइए यही तो पढ़ा था। तो अब बताओ इसके लिए W कितना हो जाएगा, W बराबर हो जाएगा माइनस डेल्टा एनजी। देखो डेल्टा एनजी मैंने निकालना सिखाया था, गैसीय उत्पादों के मोल माइनस गैसीय क्रियाकारकों के मोल। पीछे वाली क्लास में मैंने इसके बारे में डिस्कस किया था, डेल्टा एच वाली संबंध में जब मैं बता रहा था वहां पर। तो यहां पर कितना हो जाएगा, उत्पाद के मोल कितने हो गए, तीन बटे दो माइनस कोई क्रियाकारक है क्या, गैस वाला नहीं है, तो कितने हो जाएंगे, तीन बटे दो ही हो जाएंगे अपने पास। तो ये तो कितना हो गया डेल्टा एनजी, यहां मैं लिख देता हूं कि डेल्टा एनजी हमारे पास कितना हो जाएगा, तीन बटे दो। तो ये तो हो गया तीन बटे दो, ठीक है। अब देखो कैलोरी में कैलकुलेशन चल रही है तो हम लोग क्या कर लेते हैं, कैलोरी में इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। आर की वैल्यू कैलोरी में कितनी होती है, दो होती है। टेम्परेचर, टेम्परेचर कितना है, सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। इसको अगर हम लोग केल्विन में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सर तीन सौ, होगा नहीं होगा, देखो दो से दो कैंसिल आउट हो जाएगा और डब्ल्यू बराबर कितना आ गया, तीन तिया नौ, माइनस नौ सौ कैलोरी आ गया क्या, बोले सर बिल्कुल आ गया। तो ये तो आपने क्या कर दिया, आपने वर्क कैलकुलेट कर लिया। बताइए अब क्या पूछा है, वर्क आ गया। अब इसने पूछा है डेल्टा ई, बताइए डेल्टा ई क्या होता है, एफ एल टी डी से। अरे उष्मागतिकी के पहले नियम से हम लोग क्या बोल सकते हैं कि सर डेल्टा ई बराबर होता है क्यू प्लस डब्ल्यू, यही तो होता है। तो जरा बताइए डेल्टा ई बराबर क्यू कितना है, माइनस पिचानवे, डब्ल्यू कितना है, माइनस नौ सौ। तो अगर इन दोनों को जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा, माइनस नौ सौ पिचानवे कैलोरी हो जाएगा क्या, बोले सर बिल्कुल हो जाएगा। तो आपने क्या निकाल दिया, डेल्टा ई भी निकाल दी क्या, चलो ये काम भी हो गया। और क्या पूछा अब आपसे, आपसे पूछा है सर डेल्टा एच की गणना कीजिए। अब एक बात बताइए, देखो यहां पर इंपॉर्टेंट है, अभी जो मैंने बात बताई थी वो डेल्टा एच, डेल्टा एच पूछी है, खुला पात्र है, क्या पी एक्सटर्नल नियत है क्या यहाँ पर? बाह्य दाब क्या है? नियत, या फिर मैं बोलूं दाब नियत है क्या अभिक्रिया के दौरान? अगर दाब नियत है तो अभी पिछली वाली स्लाइड में मैंने डिस्कस किया था आपसे, दाब नियत होता है, नियत दाब पर क्यूपी किसके बराबर होता है? डेल्टा एच के बराबर होता है। तो अब बताइए यहां पर अगर मेरे को डेल्टा एच लिखना हो तो डेल्टा एच किसके बराबर हो जाएगा? क्यू के बराबर हो जाएगा, और डेल्टा एच क्या हो जाएगा? माइनस पिचानवे कैलोरी हो जाएगा क्या? बताइए कितना सिंपल क्वेश्चन था, आप लोग कर सकते हैं आराम से। क्वेश्चन को मैं बोलता हूं एक बार आप अगर समझ में आए ना तो भी एक बार आप वापस चला के देखना। क्यों देखना? क्योंकि अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो ना तो चीजें बहुत सारी क्लियर होंगी इस क्वेश्चन से, अगर आप एक बार वापस चला के देखोगे तो। ओके, तो चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं। आगे चल के हम लोग बात करते हैं अब कार्य की गणना। और कार्य की हमने एक प्रोसेस में बात कर ली थी, कौन से वाले में? समदाबीय प्रोसेस में हमने बात कर ली थी। अब हम लोग किसकी बात करते हैं? समायतनीय प्रक्रम में। समायतनीय प्रक्रम में मतलब वी क्या हो जाएगा मेरे पास? नियत हो गया। अगर वी नियत हो गया तो डेल्टा वी क्या हो जाएगा यहां से? बोले सर बिल्कुल जीरो हो जाएगा। अगर डेल्टा वी जीरो हो गया तो बताओ डब्ल्यू बराबर क्या था? Minus P external delta V होता था क्या? अगर वी ही जीरो हो गया तो डब्ल्यू बराबर कितना हो जाएगा? जीरो, खत्म, टाटा। ओके, समझ गए? समझ गए ना सब लोग? ठीक है, तो यहां से मेरे पास क्या हो जाएगा कि समायतनीय प्रक्रम में W क्या होगा मेरे पास? जीरो होगा। अब बताइए अगर W जीरो हो गया और इसके लिए मेरे को FLTD लिखना हो, अरे FLTD जानते हो ना, उष्मागति का प्रथम नियम लिखना हो तो क्या हो जाएगा? Delta U sorry delta E किसके बराबर हो जाएगा? क्यू के बराबर हो जाएगा क्या? तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप तंत्र को उष्मा दे रहे हो तो तंत्र की आंतरिक ऊर्जा को बढ़ा देगा, अगर आप तंत्र को से उष्मा बाहर निकाल रहे हो तो उसमें तंत्र की आंतरिक ऊर्जा कम हो जाएगी। बताइए यहां तक कोई दिक्कत आई आप लोगों को? मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। हाँ, अब चलते हैं देखो हम लोग कंपटीशन के हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस पर, वो है हमारे पास समतापीय प्रक्रम। देखो ये बच्चों की नींदें उड़ा देता है ये प्रक्रम, तो ध्यान से समझते हुए चलना। इसके न्यूमेरिकल भी हम लोग ट्राई करेंगे, बहुत इजी इजी न्यूमेरिकल आते हैं और कॉन्सेप्ट भी बहुत इजी है। बस बच्चे क्या करते हैं, लैंग्वेज को नहीं समझ पाते और उसी लैंग्वेज को मैं समझाते हुए चलूंगा, तो ध्यान से देखते हुए चलना समतापीय प्रक्रम। और ये मान के चलो कॉम्पिटिशन में बहुत सारे क्वेश्चन यहां से पूछे गए हैं, NEET में भी पूछे गए, जेईई मेन में भी पूछे गए। मैं अभी जेईई एडवांस को टच नहीं करूंगा, मैं केवल आपको NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रहा हूं, जहां पर आप इजीली NEET के सारे क्वेश्चन कर सकते हो। और मैं आपको पीवाईक्यू भी करवा के दिखवा दूं, दिखा दूंगा बाद में कि आप इजीली इसको अटेम्प्ट कर सकते हो यहां से जो मैं बता रहा हूं उससे। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं किसके लिए, समतापीय प्रक्रम के लिए। समतापीय प्रक्रम में हमारे पास क्या रहने वाला है उसको जरा देख लो। यहां पर क्या रहेगा, अरे टी नियत रहेगा क्या? तो पहली बात तो क्या होगी हमारे पास कि टी क्या हो गया जाएगा हमारे पास, नियत हो जाएगा। अगर T नियत हो गया तो डेल्टा T क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा क्या? बताइए, ये बात तो मेरे ख्याल से सब लोगों को पता होगी कि यहां पर डेल्टा टी क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। अब जरा ध्यान से देखो, अगर डेल्टा टी बराबर क्या हो गया? जीरो। कुछ पुराने फॉर्मूले मैं आपको याद करवा रहा हूं क्योंकि उनको मैं एक जगह लिख देता हूं तो आपके लिए आसान रहेगा। बताइए डेल्टा ई किसका, डेल्टा ई का फॉर्मूला क्या होता था जब समतापीय प्रक्रम की हम लोग बात करते थे? तो यही तो होता था N C V delta T. Delta H का फॉर्मूला क्या होता था? बोल sir N C P delta T. अब देखो डेल्टा टी जीरो हो गया तो ये भी जीरो हो गया क्या, तो ये भी जीरो हो गया क्या? तो हम लोग बोलेंगे कि समतापीय प्रक्रम में केवल आदर्श गैस के लिए, समतापीय प्रक्रम में आदर्श गैसों के लिए डेल्टा ई मतलब आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन भी जीरो होता है, और साथ में क्या आपके पास डेल्टा एच है क्या, और डेल्टा एच में भी क्या होता है आपके पास परिवर्तन जीरो होता है। तो यहां पर ये कहानी होगी। अगर हम लोग यहां पर एफ एल टी डी लगाएं, कौन सा? एफ एल टी डी, तो एफ एल टी डी को देखें हम लोग तो डेल्टा ई तो जीरो हो ही गया, और अगर डेल्टा ई जीरो हो गया तो क्यू के बराबर क्या हो जाएगा? माइनस डब्ल्यू। क्यू बराबर क्या हो जाएगा? Minus W. यहां पर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है कि सर अगर हम लोग तंत्र को उष्मा देंगे तो वो कार्य के रूप में काम में आ जाएगा, मतलब तंत्र कार्य करने में काम में ले लेगा उसको। अगर हम लोग जस्ट अपोजिट भी हो सकता है, क्या हो सकता है, अगर हम लोग तंत्र पर कार्य कर रहे हैं तो वो उष्मा के रूप में बाहर निकल जाएगा। बात समझिए, मतलब यहां पर तंत्र की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन क्या रहेगा, हमेशा जीरो रहेगा। तो मेरे ख्याल से ये बातें समझ में आई होंगी। अब देखो जो काम की बात है, हम लोग जो कार्य की गणना है वो हम लोग कहाँ देखेंगे। अब दो प्रक्रम में पढ़े थे हमने जो स्टार्टिंग में जब मैंने बात की थी, तो सबसे पहले केस फर्स्ट की मैं बात करता हूं क्योंकि अब से इंपॉर्टेंट चीजें चालू हो चुकी है, तो थोड़ा ध्यान से देखते चलना। केस फर्स्ट, केस फर्स्ट कौन सा है देखना जरा ध्यान से। मैं बोल रहा हूं उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय समतापीय प्रक्रम, समतापीय प्रक्रम में कार्य की गणना, कार्य की गणना। चलो यहां तक तो ये बात समझ में आती है, ओके, आती है ना सबको, ठीक है। अब जरा ये बताइए, उत्क्रमणीय प्रक्रम है मतलब यहां पर आपके पास जो बाह्य दाब होगा वो लगातार परिवर्तनशील रहेगा क्या? अरे होगा नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो यहां पर हम लोग क्या बोलेंगे कि पी एक्सटर्नल क्या रहेगा, परिवर्तनशील। अगर पी एक्सटर्नल परिवर्तनशील है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं सर, यहां से हम लोग बोल सकते हैं कि हमारे पास जो पी गैस होगा वो दोनों लगभग बराबर होगा किसके, पी एक्सटर्नल। अब बताओ W ज्ञात करने के लिए मैंने स्टार्टिंग में एक फॉर्मूला लिखा हुआ था, उसको मैं डायरेक्ट लिख देता हूं। यहां पर हमारे पास फॉर्मूला क्या बनेगा, V1 से V2 बनेगा, यही तो होगा। ये क्या लिखा है मैंने, V2 दिख रहा होगा मेरे ख्याल से। V1 से V2 बनेगा, साथ में क्या रहेगा हमारे पास बताओ, N माइनस का साइन तो चल ही रहा है, N R T divide by V और साथ में क्या रहेगा dV। अब देखो जो नियतांक उनको बाहर निकालो, N गैस के मोल नियतांक रहेंगे, R भी नियतांक रहेंगे, तापमान भी हमारे पास क्या समतापीय है तो नियतांक रहेगा। क्या बाहर निकाल लूं तो W बराबर हमारे पास क्या बन जाएगा, W बराबर हमारे पास बन जाएगा माइनस एन आर टी समाकलन V1 से V2 one by V D V, यही होगा क्या? अरे होगा या नहीं होगा? तो आपने फिजिक्स में यहाँ पर समाकलन भी पढ़े होंगे, समाकलन नहीं पढ़े तो कोई बात नहीं, मैं फॉर्मूला लिखवा देता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग इसको डिस्कस कर लेते हैं। हमारे पास क्या बन गया, हमारे पास बना W is equals to minus N R T समाकलन वन बाई वी डी वी, कहां से कहां तक, V1 से V2 तक। तो अब देखो हम लोग फिजिक्स में पढ़ते हैं और मैथ्स में भी समाकलन पढ़ते हैं। जब भी हमारे पास क्या आ जाए वन बाई एक्स ओ और साथ में डी एक्स ओ, इसका जब समाकलन करना हो तो इसका समाकलन होता है एल एन एक्स। क्या होता है इसका समाकलन, एल एन एक्स होता है। बात समझिए, अगर मैं लिमिट v1 से v2 पुट कर दूं तो यहां पर इसकी लिमिट लग जाएगी और लिमिट क्या हो जाएगी, v1 से v2 या फिर x1 से x2 इसकी लिमिट हो जाएगी। तो बताओ यहां पर कुछ कुछ ऐसा ही दिख रहा है क्या, तो यहां पर इसका समाकलन क्या हो जाएगा, एल एन वी हो जाएगा ना, और लिमिट क्या रहेगी v1 से v2। तो W इक्वल्स क्या हो जाएगा माइनस एन आर टी, क्या बन जाएगा यहां पर एल एन वी, और लिमिट कहां से कहां तक रहेगी v1 से v2। अरे यही तो होगा। तो यहां पर क्या बन जाएगा आपके पास L N V two divide by V one बन जाएगा। तो W इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपके पास minus N R T L N V two by V one. तो आपके पास एक फॉर्मूला बन गया है जहां से हम लोग क्या करेंगे, वर्क की कैलकुलेशन करेंगे। अब देखो काम की बात, इस फॉर्मूले को केवल आपको निहारना है, कहीं काम में नहीं लेना इस फॉर्मूले को। अगर कहीं ऑप्शन में आपको दिख जाए तो वहां पर टिक कर लेना, क्योंकि ऑप्शन में अगर आपसे कोई पूछ ले कि उत्क्रमणीय प्रक्रम में कार्य कैसे कैलकुलेट करेंगे, वो फॉर्मूला अगर दिखे तो टिक कर लेना, अदरवाइज इसको आपको कभी भी कैलकुलेशन के लिए काम में नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना? क्योंकि यहाँ पर एल एन आ रहा है और एल एन को सोल्व करना थोड़ा सा टफ काम होता है। ओके, तो हम लोग क्या करते हैं, एल एन को किसमें कन्वर्ट करते हैं, लॉग में कन्वर्ट करते हैं सोल्व करने के लिए। तो उसको कैसे करते हैं वो मैं बता देता हूं। जब भी आपके पास एल एन एक्स कुछ हो, अगर इसको लॉग में कन्वर्ट करना है तो 2.303 से गुणा करवा देते हैं, 2.303, और ये किसमें बदल जाता है, लॉग में बदल जाता है, और क्या हो जाता है यहाँ पर एक्स हो जाता है। अब देखो डिफरेंस क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ, अगर कोई पहली बार देख रहा है इस चीज को तो वो बताता हूँ। यहाँ पर बेस ई होता है, जैसे ही मैं कन्वर्ट करूंगा यहाँ पर बेस क्या बन जाता है, 10 बन जाता है। आई होप आपने लॉग के बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन आपको पता होगी, क्योंकि ज्यादा बातें मैं भी नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि अगर मैं बताने लगा तो फिर आप थर्मो भूल जाओगे। ओके, तो यहाँ पर मैं कुछ बेसिक बेसिक बातें बता रहा हूँ जिनको पहली बार अगर किसी ने लॉग देखा है तो उसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, वो ध्यान रखना। ओके, तो यहाँ पर बताओ हमारे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, हमारे पास फॉर्मूला बनेगा minus two point three zero three एन आर टी और साथ में क्या आ जाएगा, लॉग होगा, और लॉग में क्या होगा, V2 divide by V1 होगा। बताइए क्या आप इजीली फॉर्मूला बना सकते हो क्या? अरे हाँ है ना, बना सकते हो ना फॉर्मूला। यही फॉर्मूला है जिसको हम लोग क्या करेंगे, कैलकुलेशंस के लिए काम में लेंगे। ठीक है, तो इस फॉर्मूले को ध्यान रखना। किसके लिए बताया ये मैंने, किसके लिए बताया? अभी देखा नहीं था क्या पीछे? देखो समतापीय प्रक्रम में, और केस फर्स्ट कौन सा चलता है, उत्क्रमणीय समतापीय प्रक्रम में कार्य की गणना। तो ये जो फॉर्मूला बना है वो किसके लिए बना है, उत्क्रमणीय समतापीय प्रक्रम में कार्य की गणना। अब देखो कुछ बातें और है वो भी मैं बता देता हूं। समतापीय प्रक्रम मतलब तापमान नियत रहना पड़ेगा, बॉयल का नियम। तो वहां पर हम लोग लिखते थे P1 V1 बराबर P2 V2 लिखते थे, याद आ रहा है क्या सबको? तो यहां से अगर मैं बोलूं कि P1 divide by P2 किसके बराबर हो जाएगा, V2 divide by V1 के बराबर हो जाएगा क्या? याद करो समतापीय प्रकरण मैंने लिखवाया भी था। तो ये चीज अगर V2 by V1 की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, P1 by P2 भी। जब अगर हमें, हमें क्या दे दे, दाब दे के रखे, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, W बराबर माइनस दो पॉइंट तीन जीरो तीन एन आर टी, लॉग में क्या आ जाएगा आपके पास, लॉग में आपके पास आ जाएगा P1 divide by P2। बताइए, तो आप ये वाला फॉर्मूला भी काम में ले सकते हो, आप लोग ले सकते हैं ना, बिल्कुल। तो यहां पर आपको क्या ध्यान रखना है, केवल आप ये एक फॉर्मूला ध्यान रखो, बाकी फॉर्मूले आप अपने आप कर लोगे। तो आप एक फॉर्मूला ध्यान रखो, सारे क्वेश्चन हम लोग यहां से कर सकते हैं। चलिए बताइए, कोई दिक्कत आएगी आपको यहां तक कार्य कैलकुलेट करने में? कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब हमारे पास जो सेकंड केस है उसकी तरफ चलते हैं। ठीक है, सेकंड केस क्या है उसको भी जरा देख लीजिए। केस सेकंड हमारे पास है, जरा ध्यान से देखना क्योंकि यहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Second case, okay, case second वो क्या है उसको भी जरा देख लो। हम लोग बोलेंगे, अभी हमारे पास देखो हमने कौन सा देखा, उत्क्रमणीय देखा। अब देखेंगे अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में साथ में क्या रहेगा, समतापीय भी रहेगा। तो क्या बोलेंगे, अनुत्क्रमणीय समतापीय प्रक्रम में कार्य की गणना। अब जरा देखिए इसको कैसे देखेंगे। ये तो बिल्कुल सिंपल वाला है जो हमने पहले फॉर्मूला पढ़ के आए थे, इसके लिए तो बिल्कुल सिंपल वाला फॉर्मूला पढ़ के आए थे हम लोग। हम लोग क्या बोलते थे, W minus P external delta V करेंगे, और यहां पर डेल्टा वी का मतलब क्या है, अरे V two minus V one होता है क्या, बिल्कुल होता है। ठीक है, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, और minus P external V two minus V one. अब देखो यहां पर और क्या चीजें होती है, यहां पर एक बात और हो सकती है कि आपको कभी-कभी वॉल्यूम ना देके रखे, ठीक है, क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ना देख रखे। अगर वॉल्यूम नहीं देके रखेगा तो उसके साथ में आपको और एडिशनल इंफॉर्मेशन देगा, जैसे आपको दाब देके रखेगा, गैस के मोल देके रखेगा, साथ में तापमान आपको दिया होगा। तो अगर आयतन नहीं दिया हो तो आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो क्या? बिल्कुल कर सकते हैं सर। तो फिर वहां पर हम लोग क्या बोलेंगे, पीवी बराबर हम लोग किसको यूज करेंगे, एनआरटी को काम में लेंगे। तो यहां से वी बराबर क्या हो जाएगा, NRT divide by P हो जाएगा क्या। अगर ये वैल्यू यहां पर पुट कर दूं तो बताइए W का फॉर्मूला हमारे पास क्या बन जाएगा, माइनस पी एक्सटर्नल, साथ में क्या रहेगा N R T divide by क्या हो जाएगा पी टू माइनस ये क्या हो जाएगा N R T divide by क्या हो जाएगा पी वन। यही तो कहानी होगी, अरे होगी ना, ठीक है। इस वाले फॉर्मूले से भी फिर हम लोग क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, वर्क कैलकुलेट कर सकते हैं अगर हमें आयतन नहीं दिया हो, ठीक है। यहां पर भी देखो एक काम की बात हो सकती है। काम की बात क्या, अगर आपको देखो फॉर्मूले में पी एक्सटर्नल दिया है, क्या बोलूं मैंने, पी एक्सटर्नल के बारे में, यदि आपको पी एक्सटर्नल दिया है तो वो वैल्यू आपको यहां पुट करनी है, और यदि आपको पी एक्सटर्नल नहीं दिया तो हम लोग P2 को ही क्या मान के चलते हैं, पी एक्सटर्नल मान के चलते हैं। मतलब बाद में पिस्टन कहां जाके रुका होगा, फाइनल दाब दाब पे जो जाके रुका होगा, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पी एक्सटर्नल बोलते हैं। तो यहां पर मैं लिख देता हूं, यदि पी एक्सटर्नल दिया हो तो सही है, यदि नहीं दिया हो, नहीं दिया हो तो नहीं दिया हो तो P2 को P एक्सटर्नल मानते हैं। बताइए, कर सकते हो आप इस काम को आसानी से? अरे बिल्कुल कर सकते हो ना, ठीक है। तो ये बातें किसके लिए हो गई हमारे पास, W, सॉरी किसके लिए हो गई, कार्य की गणना, गणना कहां पर, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में। तो यहां पर देखो हमने समतापीय प्रक्रम पढ़ लिया, बहुत आराम से पढ़ लिया। दो फॉर्मूले आए छोटे छोटे, उनको हम लोग याद रख सकते हैं, वहां से हम लोग क्वेश्चंस कर सकते हैं। अभी जब मैं क्वेश्चन करवाऊंगा तो वहां पर आपको और भी चीजें क्लियर होंगी। अब हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं, आगे चल के हम लोग बात करते हैं किसके लिए, कार्य की गणना रुद्धोष्म प्रक्रम में। अब बताइए रुद्धोष्म प्रक्रम मतलब क्यू बराबर यहां पर क्या हो गया आपके पास, जीरो हो गया क्या? अगर Q बराबर यहां पर जीरो हो गया तो FLTD से हम लोग क्या लिख सकते हैं, अरे बताओ जल्दी से। हम लोग एफ एल टी डी से लिख सकते हैं यहाँ पर डेल्टा ई किसके बराबर हो जाएगी, W के बराबर हो जाएगी, लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पर देखो W बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, डेल्टा ई, और डेल्टा ई का सूत्र क्या होता है, अरे एन सी वी डेल्टा टी होता है क्या। तो यहां से हम लोग क्या कर सकते हैं, इजीली हमारे पास जो वर्क की कैलकुलेशन है वो कर सकते हैं। बताइए क्या आप लोग रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए भी कार्य की गणना कर सकते हैं? अरे कर सकते हैं ना। ओके, अब देखो यहां पर देखो मैंने बोला था कि हम लोग जब भी किसकी बात, बात करेंगे, रुद्धोष्म प्रक्रम की बात करेंगे, तो वहां पर हम लोग गामा को भी इंट्रोड्यूस करेंगे। अब यहां पर गामा को इंट्रोड्यूस करने के लिए देखो हमें क्या होगा, कभी भी कभी क्वेश्चन में डायरेक्ट सीवी की वैल्यू नहीं दी होगी। अगर सीवी की वैल्यू नहीं दी तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले सीवी कैलकुलेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही तो हम लोग का, क्या काम करेंगे, वर्क की कैलकुलेशन करेंगे। तो यहां पर सीवी को हम लोग क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे। अब रिप्लेस कैसे करेंगे उसको जरा ध्यान से सुनना। हम लोग क्या बोल सकते हैं, देख सुनना, सीपी माइनस सीवी, क्या बोल सकते हैं, सीपी माइनस सीवी किसके बराबर होता है, आर के बराबर। और गामा बराबर क्या होता है, सीपी बटे सीवी होता है क्या। अगर मैं इसको इधर पुट करूं तो क्या हो जाएगा, गामा की वैल्यू मेरे पास यहां से, अरे सीपी किसके बराबर हो जाएगा, आर प्लस सीवी हो जाएगा क्या। अगर वैल्यू मैं पुट कर दूं तो यहां पर वैल्यू पुट करने पे आपके पास क्या बन जाएगा, हमारे पास यहां पर बनेगा C V plus R divided by क्या हो जाएगा, सी वी। अगर इसको थोड़ा सा ओपन करके हम लोग लिखे तो यहां से हमारे पास गामा बराबर क्या बन जाएगा, सी वी। देखो ये तो हो जाएगा C V divide by C V, तो वन हो गया क्या, तो ये तो हो जाएगा वन प्लस यहां पर क्या बन जाएगा, आर बटे सी वी। बताइए याद आ रहा है क्या आपको ये? तो यहां पर हमारे पास गामा बराबर क्या बन जाएगा। अब यहां से हम लोग क्या सीवी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। सीवी की वैल्यू क्या हो जाएगी यहां से, देखो मैं इसको इधर लेके भेज रहा हूं, तो यहाँ पर मेरे पास क्या हो गया, गामा माइनस वन, यही तो होगा, इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, आर बाई सीवी। अगर मैं सीवी को यहां ले जाऊं, गामा को यहां ले जाऊं, तो सीवी इज इक्वल्स टू क्या बन जाएगा, R divided by gamma minus one. तो बताइए क्या आप लोग सीवी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो यहां से इजीली? अरे कर सकते हो ना सीवी की वैल्यू। अब हमें क्या करना है, इसी सीवी की वैल्यू को यहां पुट करना है। तो अगर सीवी की वैल्यू को यहां पुट करें तो जरा देखिए हमारे पास क्या बन जाएगा, हमारे पास बन जाएगा W is equals to N, CV की वैल्यू क्या आई, R divide by gamma minus one, और साथ में यहां पर क्या रहेगा आपके पास, T two minus T one रहेगा क्या, अरे यही तो होगा, ठीक है। इसको अगर थोड़ा सा रीअरेंज कर ले हम लोग, रीअरेंज कैसे, मैं बोल रहा हूं यहां पर एन आर को अगर मैं अंदर भेज दूं तो मेरे पास क्या बन जाएगा, W is equals to N R T two minus N R T one divided by क्या हो जाएगा यहाँ पर, गामा माइनस वन हो जाएगा क्या, बताइए ये कहानी बन जाएगी। अब देखो थोड़ा ध्यान से हम लोग यहाँ पर आदर्श गैस समीकरण लगाते हैं। बताओ पीवी बराबर क्या होता है, एनआरटी होता है क्या। अब रुद्धोष्म प्रक्रम में मेरे को यहाँ पर आयतन भी नहीं पता क्या क्या है और प्रेशर भी नहीं पता क्या है, तो मैं यहाँ पर क्या मान लेता हूँ कि दोनों को मैं तो वेरिएबल मान लेता हूँ। तो P1 V1 बराबर N R T two sorry T one हो जाएगा और P2 V2 बराबर एन आर टी टू हो जाएगा क्या। तो इस पूरे की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, P2 V2 लिख सकता हूँ और इसकी जगह क्या लिख सकता हूँ, P1 V1 लिख सकता हूँ। तो बताइए हमारे पास जो नेक्स्ट फॉर्मूला बनेगा वो क्या बन जाएगा, W is equals to हमारे पास क्या हो जाएगा, P2 V2 minus साथ में क्या रहेगा, साथ में रहेगा हमारे पास P1 V1 divide by क्या हो जाएगा, गामा माइनस वन हो जाएगा क्या। बताइए यहां से आप लोग इजीली फॉर्मूला लिख सकते हो क्या, कहां चला गया, ठीक है, यहां से आप क्या आराम से फॉर्मूला लिख सकते हो, अरे फॉर्मूला लिख दोगे ना यहां से, देखो मैंने क्या किया है, इसको सिर्फ P2 और साथ में क्या लिखा है, V2 लिखा है, यहां पर P1 और V1 लिखा है और गामा माइनस वन तो नीचे था ही, तो हमारे पास क्या वर्क का एक फॉर्मूला बन के आ गया क्या। तो ये वाला फॉर्मूला हम लोग कहाँ काम में ले सकते हैं, किसके लिए काम में लेंगे, रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए काम में लेंगे। ठीक है, तो बताइए यहां तक कोई बातें आपको ना समझ में आई हो तो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, सारी चीजें क्लियर है। अब देखो इसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल सोल्व करते हैं। न्यूमेरिकल्स क्या है उनको भी जरा देखते हुए चलते हैं। पहला न्यूमेरिकल हमारे पास है 27 डिग्री सेल्सियस पर, क्या बोला इसने, 27 डिग्री सेल्सियस पर एक मोल आदर्श गैस को उत्क्रमणीय, देखो इसने पहले ही बोल दिया, यहां पर क्या बोल दिया कि हमारे पास प्रसार कैसा है, उत्क्रमणीय है, समतापीय है, साथ में दो बातें बोली, रूप से दो एटीएम से 10 एटीएम तक संपीड़ित किया जाता है। मतलब इसने P1 कितना बता दिया हमें, दो एटीएम बता दिया, और P2 कितना बता दिया इसने, P2 बता दिया 10 एटीएम। बताइए कोई दिक्कत आएगी आपको यहाँ पर? बोले बिल्कुल सही है, सारी बातें हो गई। टेम्परेचर कितना दे दिया इसने, 27 डिग्री सेल्सियस, मतलब 300 केल्विन हो गया क्या। अब बताइए यहां पर क्या पूछा है इसने, संपीड़ित किया जाता है तो डेल्टा ई तथा क्यू को कैलोरी में ज्ञात कीजिए। ठीक है, क्या पूछा है इसने, देख तो आपसे डेल्टा ई पूछा है और साथ में क्या पूछा है, एक क्यू पूछा है, कैलोरी में ज्ञात करवाना है इसको। अच्छा अब एक बात बताइए मेरे को, यहां पर आपके पास समतापीय प्रक्रम है तो डेल्टा ई तो क्या हो गया, अरे जीरो हो गया क्या। अगर डेल्टा ई जीरो हो गया तो बताओ क्यू बराबर क्या हो जाएगा, माइनस डब्ल्यू आ जाएगा क्या। तो अगर आप लोग डब्ल्यू कैलकुलेट कर लो तो क्या क्यू का मान बता सकते हो क्या? तो सर बिल्कुल बता सकते हैं। अब जरा बताइए डब्ल्यू बराबर क्या था समतापीय उत्क्रमणीय प्रक्रम में, कि सर डब्ल्यू बराबर क्या था, अभी दो मिनट पहले मैं फॉर्मूला लिखवा के आया हूं, अगर आपको याद नहीं है तो कोई बात नहीं, आप आराम से पढ़ना, याद कर लेना उसको। मैं यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूला लिखता हूँ। फॉर्मूला था minus two point three zero three एन आर टी, साथ में क्या था, लॉग। अब देखो यहाँ पर प्रेशर दे रखा है तो प्रेशर में हम लोग क्या लिख सकते थे उसको P one divide by P two लिख सकते थे। सारी वैल्यूज पुट करते हैं तो वैल्यूज पुट करने पे क्या होगा, minus two point three zero three, N कितना दे दिया इसने, एक मोल है तो यहाँ तो एक हो गया, मल्टीप्लाई बाई आर. अब देखो इसने कैलोरी में पूछा है तो आर की वैल्यू में कितनी पुट कर सकता हूँ, दो पुट कर सकता हूँ। टेम्परेचर हो जाएगा तीन सौ और साथ में क्या रहेगा, लॉग पी वन कितना है जल्दी बताइए, पी वन हो जाएगा हमारे पास दो बटे पी टू कितना हो जाएगा हमारे पास दस हो जाएगा। अरे होगा नहीं होगा, ये कितना हो गया एक बटे पांच हो गया। एक बटे पांच को अगर मैं ऊपर लेके आऊं तो कितना हो जाएगा, पांच की घात माइनस एक हो जाएगा, और लॉग में घात आगे आ जाती तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं कि मेरे पास वैल्यू बन के आ जाएगी 2.303, साथ में वन तो हो ही जाएगा, ये 2 मल्टीप्लाई बाई 300 और साथ में क्या रहेगा, मल्टीप्लाई बाई लॉग में 5 रहेगा। अब जरा लॉग 5 की वैल्यू देखो दे रखी है क्या, बिल्कुल दे रखी है 0.69। 0.69 को मैं क्या बोल देता हूं, मैं इसको एक बढ़ा के लिख देता हूं 0.7 इसको मैं कर लेता हूं। तो बताइए यहां से मेरे पास कैलकुलेशन के लिए क्या बन जाएगी, W इक्वल्स टू, इसको मैं 2.3 ही ले लेता हूं, लगभग अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। मल्टीप्लाई बाई यहां पर 2 है, बहुत अच्छा, यहां पर कितना है 300 है, और साथ में मल्टीप्लाई बाई ये कितना हो जाएगा 0.7 हो जाएगा, 0.7। देखो दो पॉइंट से ये दो जीरो चले जाएंगे, अगर दो जीरो चले गए तो मेरे पास W इक्वल्स टू कितना बना 23 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 7। बताइए यही बना क्या? अरे बना ही नहीं बना, कैलकुलेशन कर सकते हो। मैं डायरेक्ट लिख देता हूं यहाँ पर, जब मैं इसकी कैलकुलेशन करेंगे, यहाँ पर इन सबकी कैलकुलेशन करेंगे तो ये कितना आएगा 966 आपके पास आ जाएगा कैलोरी में। ओके, तो हमारे पास बताओ W अगर आपके पास आ चुका है तो क्या Q बता सकते हो क्या आप यहां से? बोले सर बिल्कुल बता सकते हैं। और ये किसके बराबर होगा, माइनस W के बराबर होगा। तो हमारे पास जो Q का वैल्यू आएगा वो कितना हो जाएगा, माइनस नाइन सिक्स सिक्स कैलोरी आ जाएगा। बताइए कर सकते हो आप ऐसे क्वेश्चन आराम से कर सकते हो ना, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास, उसको जरा देखिए। यहां पर आपके पास नियत दाब तीन एटीएम के विरुद्ध, देखो इसने ये बात बोली नियत दाब तीन एटीएम के विरुद्ध, मतलब इसने क्या बोल दिया, हमारे पास प्रक्रम कैसा है, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम है। बात समझ में आ रही ना, प्रक्रम कैसा है हमारे पास, अनुत्क्रमणीय प्रक्रम है। ओके, और साथ में क्या दिया इसने, तीन डेसीमीटर क्यूब आयतन दिया है, डेसीमीटर क्यूब मतलब आयतन ही है ये हमारे पास, तक प्रसारित किया जाता है। तो प्रसार के दौरान किया गया कार्य, कार्य को 290 केल्विन ताप युक्त 10 मोल पानी को गर्म करने में काम में लेते हैं, तो पानी का अंतिम ताप ज्ञात कीजिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, अब देखो यहाँ पर क्या हुआ है उसको जरा मैं एक बार समझाते हुए चलता हूं। आपके पास क्या हुआ कि आपके पास एक कंटेनर था, ठीक है, उसमें कुछ प्रसार कार्य किया गया, उतना ही कार्य मतलब उसमें जितनी ऊर्जा मुक्त हुई ना उतनी ही ऊर्जा क्या दे दी, दस जूल दस मोल मेरे पास एक पानी का कंटेनर रखा हुआ था, वो पूरी ऊर्जा उसको सप्लाई कर दी। अब उसने पूछा है कि उस पानी का तापमान कितना बढ़ जाएगा उस ऊर्जा को लेने के बाद। तो सबसे पहले तो हमें ये पता करना पड़ेगा कि यहाँ पर ये ऊर्जा कितनी थी, मतलब ये कार्य कितना हुआ है वो पता करना पड़ेगा। तो जरा बताइए W बराबर माइनस क्या होगा, P एक्सटर्नल डेल्टा V होगा क्या। तो जरा बताइए यहां पर कितना है W बराबर P एक्सटर्नल हो जाएगा तीन, तो माइनस तीन मल्टीप्लाई बाई we to कितना हो जाएगा पांच माइनस तीन। देखो डेसीमीटर क्यूब को हम लोग लीटर बोल सकते हैं, तो यहां पर ये कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, अरे दो होगा ना, और ये कितना हो जाएगा माइनस छह एटीएम लीटर आ गया। अगर हम लोग इसको जूल में कन्वर्ट करना हो तो क्या करना पड़ेगा, माइनस सिक्स इंटू एक सौ एक पॉइंट तीन, क्या जूल में आंसर आ जाएगा। जब इसको सोल्व करो देखो ये कितना हो गया एट, ठीक है, पॉइंट ये कितना हो गया छह और एक ये हो जाएगा सात, ठीक है, six zero seven point eight joule. बताइए यहां से आपने क्या डब्ल्यू कैलकुलेट कर लिया क्या, मतलब इतनी ऊर्जा आप कहां दे रहे हो, उस दस मोल पानी को दे रहे हो। अब बताइए वो दस मोल पानी, जो भी आपके पास दस मोल पानी है उसकी ऊर्जा का तापमान कितना होगा, मतलब कितना तापमान बढ़ेगा। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि तापमान बढ़ा रहे तो हम लोग कुछ कुछ यहाँ पर देखो विशिष्ट ऊष्मा भी दे रखी है, तो हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, ऊष्माधारिता से रिलेटेड कुछ बात करेंगे। यहां पर इसने दे रखी है पर ग्राम के लिए, मतलब इसने दे रखी है आपको विशिष्ट ऊष्मा दे रखी है, और यहां पर आपके किसके लिए पूछा है, कहा गया दस मोल पानी के लिए पूछा है, मतलब यहां पर क्या बोल रहा है, मोल दे रखे हैं। तो बताइए इसको अगर मेरे को पर मोल के लिए लिखना हो तो क्या 18 से गुणा करना पड़ेगा क्या, बिल्कुल करना पड़ेगा। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि W बराबर हम लोग क्या बोल सकते हैं, एन सी, आपके पास क्या हो जाएगा विशिष्ट, मतलब पानी का आपके क्या है, ये हो जाएगा सी एम डेल्टा टी हो जाएगा। W कितना हुआ था आपके पास six zero seven point eight. देखो यहां पर मैंने माइनस साइन क्यों नहीं लिखा, क्योंकि हम लोग बोल रहे हैं कि यहां पर जितना कार्य हुआ ना उतनी ऊर्जा जो यहां पर रिलीज हुई, या फिर सॉरी यहां पर ऊर्जा क्या होगी, आपने जो कार्य किया, तंत्र ने जो कार्य किया, जितनी उतनी की मतलब उसी के बराबर ऊर्जा कहां दे दी आपने, इस सिस्टम को दे दी, पानी वाले सिस्टम को, तो वहां पर कितना ताप बढ़ेगा। तो मैं तो सिर्फ ऊर्जा लिख रहा हूं यहां पर, उसका चिन्ह नहीं लिख रहा। ओके, तो यहां पर कितने मोल है, दस मोल है, गुणा सीएम क्या हो जाएगा, सीएम हो जाएगा यहां पर ये पर ग्राम के लिए अगर 18 से गुणा करवा दूं तो पर मोल के लिए हो जाएगी, तो यहां पर ये कितना हो जाएगा 4.18 मल्टीप्लाई बाय साथ में क्या हो जाएगा 18 multiply by T two calculate delta T, T two calculate कर लोगे। तो यहां पर जब आप इन सारी चीजों को सोल्व करोगे तो यहां पर मेरे पास आएगा T two minus बाद वाला तापमान तो निकालना है, टी टू माइनस साथ में क्या रहेगा, टी वन रहेगा। अब बताइए टी वन कितना था, 290 केल्विन था क्या, तो ये कितना आ जाएगा 290 केल्विन। और जब आप इन सारे मैथमेटिकल वैल्यूज को सोल्व करोगे, मैंने पहले सोल्व कर लिया है तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, जब आप इनको सोल्व करोगे तो आपके पास वैल्यू आएगी 0.80 के आसपास कुछ होगा, ठीक है। तो बताइए अब यहाँ से टी टू कितना हो जाएगा, टी टू यहाँ से हो जाएगा 290.80 केल्विन। तो ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, एक फाइनल तापमान निकाल सकते हो यहाँ पर पानी का। बताइए कर सकते हो आप इसको? बोले सर बिल्कुल कर सकते हैं। अगला हमारे पास क्या है क्वेश्चन, उसको भी जरा देख लो। यहाँ पर ये बोला गया है कि 200 केल्विन आपके पास कितना है, 200 केल्विन है। यहाँ पर 200 केल्विन ताप पर 2 एटीएम दाब, 2 एटीएम दाब पर एक आदर्श गैस के 3 मोल को उत्क्रमणीय, तो क्या बोला उसने, उत्क्रमणीय रुद्धोष्म प्रक्रम में, प्रक्रम से संपीड़ित किया जाता है। ओके, तो जब तक कि ताप 250 केल्विन हो जाए, नियत आयतन पर मोलर ऊष्माधारिता दी गई है, तो W ज्ञात कीजिए। अब इसने आपसे क्या पूछा है, उत्क्रमणीय रुद्धोष्म प्रक्रम पूछा है, मतलब आपके पास क्या हो गया कि डेल्टा ई क्या हो, किसके बराबर हो जाएगा, अरे W के बराबर हो जाएगा क्या। अब ये भी 2 मिनट पहले हमने डिस्कस किया था, ओके, जब हमने रुद्धोष्म प्रक्रम के बारे में बात कर रहे थे। तो बताइए यहां से W बराबर आप लोग क्या बोल सकते हो, N क्या हो जाएगा आपके पास, सी वी डी टी हो जाएगा, नियत आयतन पर तो सी वी होगा ना। ओके, तो बताइए मोल कितने हैं यहाँ पर इसके, 3 मोल है। सी वी कितनी दे रखी है, 27.5 मल्टीप्लाई बाय टी टू कितना दे रखा है इसने, 250 केल्विन माइनस टी वन कितना दे रखा है इसने, टी वन दे रखा है 200 केल्विन, कितना दे रखा है, 200 केल्विन। तो बताइए क्या आप यहां पर कैलकुलेशन करके वर्क कैलकुलेट कर सकते हैं, क्या कर सकते हो? ओके, आज के सेशन को हम लोग यहीं तक रखते हैं। ओके, तो यहां पर हमारे पास क्या हो गया, यहां तक हमने किसके बारे में पढ़ लिया, वर्क कैलकुलेशन के बारे में पढ़ लिया। तो आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। हम लोग नेक्स्ट सेशन में फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नए टॉपिक के साथ। तो चलिए जब तक आप पढ़ते रहिए आराम से, जितने भी मैं ये लेक्चर देखो, ये आज का लेक्चर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हमने लेक्चर में वर्क कैलकुलेशन को कवर किया है। अब जहां पर भी आपको क्वेश्चंस मिले ना, आप उन क्वेश्चंस को करना, इजीली क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर पाओगे। ओके, क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझते हुए क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना। तो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए ओके बाय।